हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। ये है हमारी Dynamic Programming सीरीज का फोर्थ लेक्चर और आज हम सॉल्व करने वाले हैं दो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जिनका नाम है House Robbery और House Robbery 2। जो सेकंड प्रॉब्लम है वो वेरिएशन है हमारी फर्स्ट प्रॉब्लम का। मैं आपको बताना चाहूंगा इस प्रॉब्लम के बाद आपके जो Dynamic Programming के कॉन्सेप्ट हैं वो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, वो और भी ज्यादा वन लेवल अप चले जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस पूरी प्रॉब्लम को अच्छे से रगड़ के चमकाते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। आप में से मैक्सिमम बच्चे लाइक ही नहीं करते, लाइक करने में क्या जा रहा आपका। और एक प्यारा सा कमेंट ड्रॉप कर देना, बेस्ट डीपी लेक्चर। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रॉब्लम क्या कह रही है House Robbery, उसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप लोगों ने जबरदस्त पढ़ाई करी और कुछ सालों बाद एआई आ गया और आप सबकी जॉब ले गया। तो अब आप क्या करोगे जब आपके पास जॉब ही नहीं है? तो भैया जीवन तो जीना ही पड़ेगा, तो उसके लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए। तो आपने बोला अब सबसे बढ़िया काम यह है कि मैं चोरी चकारी शुरू करता हूं। क्या कर शुरू करता हूं? चोरी चकारी, ताकि मेरे पास पैसे आ पाए। तो आपने वो डिसीजन लिया, तो आप बन गए एक रॉबर। अब प्रॉब्लम क्या है आपके पास, वो हम समझने की कोशिश करते हैं। हमें एक एरे दे रखा है जो दर्शा रहा है घर को। ये पहला घर है, ये दूसरा घर है, ये तीसरा घर है और ये चौथा घर है। इसमें दे रखा है कि पहले घर में एक रुपया रखा गया है, अगले घर में दो रुपया रखा गया है, अगले घर में तीन रुपया रखा गया है और लास्ट वाला जो घर यहाँ पे प्रेजेंट है उसमें भी एक रुपया रखा गया है। वो कह रहा है कि आपको इन घरों से चोरी करनी है ताकि आपके पास जो मैक्सिमम अमाउंट आए, कि आपको चोरी इस तरीके से करनी है कि आप मैक्सिमम अमाउंट कलेक्ट कर पाए। क्लियर? हाँ जी। अब आप बोलोगे भैया कि मैं सारे घर से चोरी कर लेता हूं, एक रुपए यहां से, दो रुपए यहां से, तीन रुपए यहां से, एक रुपए यहां से, तो मेरे पास मैक्सिमम अमाउंट आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा कैच दे रखा है, वो क्या है? इसने कह रखा है कि हर एक घर के अंदर एक अलार्मिंग सिस्टम लगा हुआ है। वो अलार्मिंग सिस्टम तभी बचेगा कि अगर आपने एडजेसेंट घर में चोरी करी। मान लो आपने पहले घर में भी चोरी कर दिया, दूसरे घर में भी चोरी कर दी, जो कि क्या है, एडजेसेंट है। जब भी आप एडजेसेंट घर में चोरी करोगे तो अलार्म सिस्टम बच जाएगा, पुलिस को कॉल चले जाएगी और आप सीधा आपका प्लेसमेंट तिहाड़ जेल के अंदर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको ये मेक श्योर करना है कि मैं कभी भी एडजेसेंट घर में चोरी नहीं करूंगा। उसके बाद इस कंडीशन के साथ मुझे क्या करना है कि मैं कितना मैक्सिमम पैसे यहां से चोरी कर सकता हूं। क्लियर है ये चीज? हाँ जी। अब आप बताइए आप किस तरीके से चोरी करेंगे। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। पहला एग्जाम्पल मैंने पकड़ा, मैंने बोला चलो पहला घर है, मैं यहां से चोरी कर भी सकता हूं, नहीं भी कर सकता। तो मैंने कहा चलो यहां से चोरी कर लेते हैं। अगर मैंने यहां से एक रुपया चुरा लिया तो क्या मैं अब जो इसका अगला घर है वहां पैसे चुरा सकता हूं? नहीं। तो यहां तो नहीं चुरा सकता, यहां जा सकता हूं।
क्या मैं यहां से पैसे चुरा सकता हूं? मेरी मर्जी, चुरा भी सकता नहीं भी चुरा सकता, है ना। हाँ जी, मैंने चुरा लिए, तो मैंने तीन रुपए यहां से चुरा लिए। अब मैं अगले घर से चोरी नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि एडजेसेंट है। उसके बाद सब घर खत्म। तो टोटल मैंने कितने रुपए चुरा दिए यहाँ पे? चार रुपए चुरा दिए। ये तो एक तरीका हो गया, और भी तरीके हो सकते हैं। और तरीका क्या हो सकता है कि मैंने पहले घर में चोरी करी, दूसरे में नहीं कर सकता क्योंकि एडजेसेंट है। मैं इस वाले घर पे क्या, मैंने कहा चलो यहां भी नहीं करते, अगले में चल लेते हैं, तो मैंने यहां चोरी कर दी, तो मैंने टोटल दो रुपए चुराए। क्लियर? हाँ जी। और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। मैंने सोचा यार चलो पहले घर में चोरी नहीं करूंगा, इसमें कर लेता हूं, तो मैंने यहां से दो रुपए चुरा लिए। अगले में नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये एडजेसेंट है, है ना। एडजेसेंट घर में चोरी नहीं करोगे वरना अलार्म बज जाएगा, प्लेसमेंट कहाँ हो जाएगा, तिहाड़ जेल में। तो मैंने कहा क्या यहाँ कर सकता हूँ, मेरी मर्जी, कर भी नहीं सकता नहीं भी कर सकता। मैंने कहा चलो चुरा लो, तो टोटल मैंने तीन रुपए चुराए। तो जो आपको यहाँ पे क्या बताना है कि मैक्सिमम मैं कितना अमाउंट कलेक्ट कर सकता हूं, तो इस वाली प्रॉब्लम का जो आंसर है वो हमारा फोर आने वाला है। जब मैं इस वाले घर और इस वाले घर में चोरी करूंगा तो मेरे पास चार रुपए आके इकट्ठा हो जाएंगे। क्लियर है ये चीज? हाँ जी। अब इस वाले एग्जाम्पल में देख लेते हैं। मैंने मान लो इस वाले घर पे चोरी कर ली, दो रुपए मिल गए। इस पे नहीं कर सकता, इस पे कर दी। इस पे नहीं कर सकता क्योंकि एडजेसेंट हो जाएंगे, तो मैंने इस पे कर दी, तो यहां पे मेरे पास बारह रुपए कलेक्ट हो गए। ऐसी और भी तरीके हो सकते हैं। मैंने पहले घर में चोरी नहीं करी, मैंने यहां पे चोरी कर ली, सात रुपए आ गए। यहां नहीं कर सकता, एडजेसेंट है, यहां कर सकता हूं। यहां नहीं कर सकता, क्यों? एडजेसेंट घर पे चोरी हो जाएगी। तो टोटल मैंने दस रुपए कलेक्ट कर लिए। और भी तरीके हो सकते हैं, मैंने कहा बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। मैंने यहाँ पे चोरी करी, यहाँ पे भी नहीं करी, यहाँ पे भी नहीं करी, यहाँ कर ली, तो टोटल मैंने आठ रुपए चुराए। तो मैक्सिमम पैसे आपने कौन से तरीके से चुराए? इस वाले तरीके से। तो आपको ट्वेल्व आंसर मिला के देना है। अब आप ये मत समझना लग जाना कि भैया मैं एक काम करता हूँ, सीधा अल्टरनेट घर पे चोरी करता हूँ तो मेरे पास मैक्सिमम अमाउंट कलेक्ट हो जाएगा। नहीं, जरूरी नहीं है। इस एग्जाम्पल से देख लेते हैं। मान लो मैंने यहां से पैसे चुरा दिए सात रुपए, हाँ जी, यहां नहीं चुरा सकता तो मैंने यहां से चुरा लिए दो रुपए, यहां नहीं, यहां से नहीं चुराए, यहां से चुरा लिए दो रुपए, मैंने यहां से नहीं चुराई, यहां से चुरा लिए कितने रुपए? दस रुपए। तो दस दो बारह, तेरह चौदह, सात, इक्कीस रुपए मैंने इन टोटल चुरा लिए। क्लियर? हाँ जी। मैंने कहा इससे बढ़िया मेथड है मेरे पास चोरी करने का। क्या मैंने इस घर से पैसे चुराए? हाँ जी। यहां से मैंने कहा नहीं चुराऊंगा, यहां से भी नहीं चुराऊंगा, और मैंने यहां से चुरा दिए, आठ रुपए चुरा लिए। मैंने कहा यहां से भी नहीं चुराऊंगा, यहां से भी नहीं चुराऊंगा, यहां से चुरा लिए, देखो पच्चीस रुपए कलेक्ट हो गए। तो ये मत सोचना कि सिर्फ मैं एक एक घर छोड़ के चोरी कर लेता हूं मेरे पास पैसे आ जाएंगे। यहाँ पे मुझे कई बार दो दो घर भी छोड़ने पड़ रहे हैं। क्लियर है ये चीज? हाँ जी। तो मेरे पास टोटल कितने रुपए आ गए? पच्चीस। इस क्वेश्चन का आंसर पच्चीस है। आई होप आपको ये क्लियर होगा। अब ये जो प्रॉब्लम अभी हमने देखी, इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कैसे करेंगे?
प्रॉब्लम तो क्लियर है। अब ये जो प्रॉब्लम है हमारे पास, ये है रिकर्सन की प्रॉब्लम। किसकी प्रॉब्लम है? रिकर्सन। पता कैसे चलेगा कि रिकर्सन की प्रॉब्लम है? बहुत आसान काम है कि भाई यहां पे मुझे चॉइसेस दे रखी है। क्या दे रखी है? चॉइसेस, कि मैं पहले घर पे चोरी कर भी सकता हूं, नहीं भी कर सकता। जब भी मैं किसी घर पे खड़ा हो रहा हूं तो मेरे पास चॉइस है कि यहां पे मैं चोरी करूं या ना करूं, है या नहीं है? हाँ जी। तो जहां पे भी हमारे पास चॉइसेस होती हैं वहां पे मैं क्या कह सकता हूं कि वहां पे रिकर्सन लगेगा। अभी हम डीपी की बात नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ रिकर्सन की बात कर रहे हैं। क्लियर? हाँ जी। अब इसका रिकर्सिव फंक्शन कैसे दिखेगा? देखो मेरे पास हमेशा चॉइस है। देखो यहाँ पे मेरे पास हमेशा चॉइस थी कि मैं यहाँ पे चोरी करूं या ना करूं, तो मैंने चुरा लिए। फिर यहाँ पे तो मैं जा ही नहीं सकता क्योंकि क्या हो जाएंगे एडजेसेंट, तो यहाँ पे मैंने वो चॉइस ले ली। यहाँ पे मैं चुरा भी सकता हूं, नहीं भी चुरा सकता, मैंने नहीं चुराया। तो अब मेरे पास चॉइस खुल गई इस एट के लिए, मैं यहाँ पे चुरा भी सकता हूं, नहीं भी चुरा सकता, चुरा लिए। अब अगले वाले में तो जा नहीं सकता क्योंकि एडजेसेंट घर में चोरी हो जाएगी। हाँ जी, तो यहाँ पे मैंने कहा नहीं चुराऊंगा, मेरे पास दोनों चॉइसेस थे, नहीं चुराया, यहां से मैंने चुरा लिया। तो हर एक घर पे मेरे पास चॉइसेस हैं कि मैं चुराऊंगा या नहीं चुराऊंगा, और इस तरीके से मैंने सारी अमाउंट कलेक्ट कर ली। क्लियर है? हाँ जी। अब इसका फंक्शन कैसे लिखेंगे पहले हम उसकी बात कर लेते हैं। देखो Dynamic Programming की जब भी कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है सबसे पहले हम रिकर्सन को देखेंगे, और रिकर्सन को लिखने का सबसे बेस्ट तरीका है जो मैं बोल रहा हूं उसी को मैं लिख रहा हूं बस। अगर आपने ये कर लिया आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहां पे आपको क्या पूछा गया, maximum amount robbed from N houses, N घर है, यही तो निकालना मुझे। हाँ जी, इक्वल टू कितना होगा, मैं मैक्सिमम कितना अमाउंट चुरा सकता हूं इन एन घर से। क्लियर? हाँ जी। अब मैं यहां पे मैंने हम एक चीज फॉलो करते हैं जो कन्वेंशन अभी तक हम फॉलो करते हुए आ रहे हैं कि हम पीछे से स्टार्ट करते हैं, है ना। फ्रंट से भी आप स्टार्ट करते हो, पीछे से भी कर सकते हो, लेकिन अभी हम टॉप डाउन में हम पीछे से स्टार्ट करते हैं, कहीं से भी शुरू कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक, हाँ जी, हम पीछे वाला स्टार्ट करते हैं। अब देखो मैं अगर इनको एन हाउसेस मान लूं, ठीक है, मैं इस घर पे खड़ा हूं, इस घर पे खड़ा हूं। अब अगर मैं इस घर पे खड़ा हूं तो मेरे पास चॉइसेस है, है ना, कि मैं यहां से पैसे चुरा भी सकता हूं या नहीं भी चुरा सकता। ये जो एरे है इसका नाम मैं दे देता हूं नम्स, क्या दे देता हूं नम्स, जो प्रॉब्लम में दे रखा है, ये जो एरे है इसका नाम नम्स है। क्लियर? हाँ जी। अब मैं यहां पे खड़ा हूं, मेरे पास चॉइस है, मैं यहां से पैसे चुरा भी सकता हूं या नहीं भी चुरा सकता। ठीक, हाँ जी। तो maximum amount robbed from N houses क्या हो जाएगा कि इन एन घर से मैं कितना मैक्सिमम पैसा उठा सकता हूं। तो मान लो मैं इस एन घर पे हूं, हाँ जी, तो मेरे पास चॉइस है, मैं यहां से पैसे चुरा भी सकता हूं या नहीं भी चुरा सकता। क्लियर? तो मान लो मैंने पैसे चुरा लिए, नम्स एन को मैंने चुरा लिया, ये पैसा मैंने उठा लिया दस रुपए। हाँ जी। अब मुझे पता है कि मैं इस वाले घर से पैसे नहीं चुरा सकता, लेकिन इसके पहले जो एन माइनस टू घर है वहां से पैसे चुरा सकता हूं, है ना। हाँ जी, मैं यहां पे खड़ा हूं, मैंने अगर यहां से पैसे चुरा लिए, ठीक, मुझे पता है मैं यहां से नहीं चुरा सकता, लेकिन इसके पहले वाले सारे घरों से पैसे चुरा सकता हूं। तो यहां पे लिख सकता हूं नम्स एन, मैंने इस एन घर से पैसे चुराए और मैक्सिमम अमाउंट मैं कितना चुरा सकता हूं रॉब्ड फ्रॉम N minus two houses, ऐसे करके बोल सकता हूं। हाँ जी, अगर मैं इनको एन घर बोल दूं, ये एन घर है, एनथ घर है, ठीक है, यहां से मैंने नम्स एन को चुरा लिए, दस रुपए चुरा लिए, प्लस मैक्सिमम अमाउंट जो मैं इन एन माइनस टू घर से चुरा सकता हूं, ये एन माइनस टू घर हो गए, है ना, दस रुपए plus maximum amount robbed from n minus two houses. मैं क्या निकाल रहा हूं, maximum amount robbed from n houses equal to क्या, मैंने इस घर से पैसे चुराए plus maximum amount robbed from n minus two houses, इस तरीके से। क्लियर। अब अगली चॉइस क्या है कि मैं यहां से पैसे ना चुराऊं, मैं पैसे ना चुराऊं। तो अगर मैं यहां से पैसे नहीं चुराता हूं तो मेरे पास क्या आएगा कि maximum amount I robbed from n minus one houses, यही तो होगा। हाँ जी, अगर मैं पैसे नहीं चुराता हूं, अगर मैंने पैसे नहीं चुराए तो मुझे कुछ भी रुपए नहीं मिलेंगे। हाँ जी, इस तरीके से। ऐसे ही लिखूंगा कि नहीं लिखूंगा? देखो मैंने यहां पे था टेंथ, अगर मैं इसको चुरा लिए तो दस रुपए चुरा लिए plus maximum amount robbed from n minus two houses, clear. हाँ जी, अगर नहीं चुराए तो कुछ भी नहीं मिलेगा, जीरो रुपए मिलेंगे। हाँ जी, और अगर रुपए नहीं मिले तो मुझे पता है अब मैं इसके आगे वाले घर पे चोरी कर सकता हूं, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं कि maximum amount robbed from n minus one houses, इसलिए मैंने एन माइनस वन लिखा है। क्लियर है ये चीज? हाँ जी, मैंने अगर दस रुपए चुरा दिए, अगर मैंने दस रुपए चुरा दिए तो तब मुझे एन माइनस टू हाउस को देखना पड़ेगा, अगर नहीं चुराए तो मतलब कुछ भी रुपए नहीं मिलेगा। अब मेरे पास ऑप्शन है यहां से पैसे चुराने का, तो मैं लिख रहा हूं maximum amount robbed from n minus one houses, इस तरीके से मैंने लिखा। अब जो इन दोनों में से मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर होगा, जो इन दोनों में से मैक्सिमम होगा, होगा नहीं होगा आंसर। हाँ जी, तो मैंने क्या कहा कि इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा क्या होगा आंसर। मैं किसी भी पर्टिकुलर घर पे खड़ा हूं, मेरा मेरी चॉइस है मैं ऐसा पैसे चुराऊं या ना चुराऊं। अगर मैंने चुरा दिए, ठीक है, तो उसके बाद मुझे उसके आगे जो दो घर है, ठीक है, एक घर छोड़ के वहां से जितना पैसा कलेक्ट होगा, या फिर मैं यहां से पैसे ना चुराऊं और उसके आगे वाले घरों से मैक्सिमम पैसा जितना कलेक्ट होगा, तो इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा क्या होगा, आंसर होगा। होगा नहीं होगा? बिल्कुल बेसिक मैथ्स है, कोई रॉकेट साइंस नहीं यूज करी, बिल्कुल जो मेरे मन में आ रहा था वो मैंने शब्दों में बयान कर दिया। अब इसको एक एग्जाम्पल से, रिकर्सन से हम देख लेते हैं, ठीक। हाँ जी, तो एक काम करते हैं, ये छोटे वाले एग्जाम्पल को उठा लेते हैं, वन टू थ्री वन वाले को, one two three one, clear. हाँ जी, मैं इस घर पे खड़ा हूं, इस घर पे खड़ा हूं, क्लियर। हाँ जी, मेरे पास चॉइस है यहां से पैसे चुराने की या नहीं चुराने की। अगर मैंने यहां से पैसे चुरा लिए तो मेरे पास एक रुपया मिल गया। हाँ जी, अब मैं चोरी कहां से कर सकता हूं, इसके पहले वाले घरों से चोरी कर सकता हूं, वन और टू वाले घरों पे, है ना। हाँ जी, तो मैंने लिख दिया, अब मेरे पास ये ऑप्शन ओपन है, क्लियर। हाँ जी, और अगर मैंने यहां से पैसे नहीं चुराए तो अब मेरे पास है कि मैं यहां से पैसे चुरा सकता हूं, क्लियर है ये चीज। हाँ जी, उसके पहले वाले घरों से पैसा चुरा सकता हूं, यही होगा। हाँ जी, लेकिन यहाँ पे मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा, जीरो प्लस जो भी यहां से आएगा, क्योंकि अगर मैंने पैसे नहीं चुराए तो जीरो रुपए मिलेंगे, प्लस अब मेरे पास उसके पहले वाले घर का सारा ऑप्शन ओपन है। अब अगर मैंने यहां से इस टू वाले से पैसे चुरा लिए।
तो मेरे पास दो रुपए मिल गए, प्लस अब मैं आगे वाले इस वाले घर से तो नहीं कर सकता, लेकिन इसके आगे वालों से चोरी कर सकता हूं, तो ये तो खाली हो गया। क्लियर। सेम कहानी कि मैं स्किप भी कर सकता हूं कि मैंने यहां से पैसे नहीं चुराए, तो अब मेरे पास एक ही घर बचा हुआ है, वन। क्लियर। हाँ जी, ये मैंने ऐसे लिख दिया। सेम कहानी मैं इसके लिए लिख सकता हूं कि क्या मैं इस वाले घर से चोरी कर सकता हूं, इस वाले घर पे। तो अगर मैं इस घर पे चोरी कर देता हूं तो मेरे पास तीन रुपए आ गए। हाँ जी, अब इस, इस वाले घर पे चोरी नहीं कर सकता, लेकिन इसके आगे वाले घरों का ऑप्शन मेरे पास ओपन रहेगा। और अगर मैंने तीन वाले से पैसे चुरा दिए, तीन वाले से पैसे नहीं चुराए, तो अब मेरे पास ऑप्शन रहेंगे इन दोनों घरों से चुराने के। ठीक है, उसका पहला वाला घर का ऑप्शन भी मेरे पास ओपन रहेगा अगर नहीं चुराए तो। ये चुराने के हो गए, ये नहीं चुराने के हो गए। क्लियर। हाँ जी, अब मेरे पास जब एक ही घर बचा है, एक ही घर बचा है, तो मैं सिर्फ मैक्सिमम कितने रुपए उठा सकता हूं से एक ही रुपया उठा सकता हूं। क्लियर। हाँ जी, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सारे घर खत्म हो चुके हैं, तो कितने रुपए मिलेंगे मुझे? सिर्फ यहां से जीरो रुपीज मिलेंगे। क्लियर। हाँ जी, तो इधर से मैं दो रुपया चुरा पा रहा हूं, इधर से मैं एक रुपया चुरा पा रहा हूं, इनमें से मैक्सिमम कौन है? टू, तो वो ऊपर रिटर्न हो जाएगा। क्लियर है ये चीज? हाँ जी, मेरे पास दो घर थे ऐसे, आप इसको छोटा एग्जाम्पल से भी ऐसे ले सकते हैं। मैं मैक्सिमम कितने रुपए यहां से चुरा सकता हूं? मैक्सिमम इन दो घरों से मैं सिर्फ दो ही रुपए चुरा सकता हूं। ये देखो वन कॉमा टू से आपका रिटर्न क्या जा रहा है? टू जा रहा है कि भैया दो रुपए मैं इधर से चुरा पा रहा हूं और एक रुपया मैं इधर से चुरा पा रहा हूं, जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा। अभी मैंने रिकर्सिव फंक्शन आपको लिख के दिखाया था। ठीक है, हाँ जी, अगर मैंने इस दो रुपए वाले घर से चोरी कर ली, हाँ जी, तो दो रुपए मुझे मिल गए, प्लस अब मेरे पास कोई घर नहीं बचा। ठीक है, तो टू प्लस जीरो दो। अगर मैंने दो रुपए वाले घर से चोरी नहीं करी, ठीक है, नहीं करी, तो मेरे पास ये वाला ऑप्शन खुल जाएगा, एक रुपए वाला घर वाला। ठीक है, तो एक ही घर है तो यहां से मैं एक ही रुपया चुरा सकता हूं। क्लियर। तो इन दोनों में से जो मैक्सिमम होगा वो ऊपर रिटर्न हो जाएगा। सेम कहानी यहाँ पे भी फॉलो कर लेते हैं। अगर इस टू वाले से चोरी करी, दो रुपए मिल गए, तो अब इस घर पे चोरी नहीं कर सकता, लेकिन इसके पहले वालों पे कर सकता हूं, कुछ नहीं बचा। सेम कहानी यहाँ पे, अगर चोरी नहीं करी तो अब मेरे पास एक का ऑप्शन अभी बाकी है। क्लियर। तो यहां से ये रिटर्न करेगा वन, थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा? फोर हो जाएगा। इधर से फोर आया, इधर से कितना आएगा? यहां से ये घर कुछ भी नहीं बचा, सारा घर खाली हो चुके हैं, तो जीरो रुपीस ही कलेक्ट कर पाओगे। तो दो रुपए इधर से आया, इधर से एक रुपया आया, क्योंकि एक ही घर बचा है। मैक्सिमम कौन है? दो और एक में से दो, तो दो आपने ऊपर रिटर्न कर दिया। Zero plus two two, four और टू में से मैक्सिमम कौन है? फोर, तो आपने ऊपर चार रिटर्न किया। इधर से दो आया है, इधर से चार आया, जो मैक्सिमम होगा वो मैंने बाहर भेज दिया। तो चार इस तरीके से मैंने आंसर में अपना ग्रेस्प किया। I hope आपको ये पूरा मेथड क्लियर होगा। क्या यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नजर होते हुए आई है? हमने बिल्कुल आसानी से हर जगह पे मैंने ऑप्शन रखा कि भाई यहां पहले वाला घर था, क्या यहां से चोरी करूं या ना करूं। अगर चोरी कर ली तो मुझे ये एक रुपया मिल गया, नहीं करी तो ये एक रुपया नहीं मिलेगा। अगर चोरी कर लिया एक रुपया तो अब मेरे पास सिर्फ ये वाले घरों का ऑप्शन अवेलेबल है, और अगर चोरी नहीं किया तो मेरे पास वन टू थ्री वाले का ऑप्शन अवेलेबल है। तो इन दोनों केस में जो मैक्सिमम होगा वही मेरा आंसर होगा।
ये तो चॉइस दे रहा था मैं, हाँ जी चॉइस के ही तो दे रहा था कि अगर इस घर से चुराऊं या ना चुराऊं, हर हर जगह मेरे पास चॉइसेस हैं, तो वही चॉइसेस मैंने यहाँ पे फॉलो करी है और इसी तरीके से अपने अपने आंसर को निकाला है। I hope यहाँ पे आपको ये पूरा पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। अब ये जो मैंने स्टेटमेंट लिखी थी ये वही है जो हमने यहाँ पे करके दी है कि मैक्सिमम इसका और इसका। क्लियर? ये जीरो क्या है कि आपको कुछ भी रुपया नहीं मिला, इसको लिखो ना लिखो कोई उतना मतलब नहीं है। अब हम बात करते हैं कि भाई ये जो प्रॉब्लम है, ये रिकर्सन की प्रॉब्लम तो हमें समझ आ गई, लेकिन इसे ओवरलैपिंग प्रॉब्लम कहां पे आ रही है। क्लियर? हाँ जी, तो इसको देखते हैं इस वाले केस को, seven three two eight two one ten, तो ऐसे लिख देता हूं seven three two eight two one ten, two one और टेन। क्लियर? अब मेरे पास ये रहा एरे। अब मैं यहां पे चोरी कैसे कर सकता हूं, मैं उसकी बात करता हूं। मैं पीछे से स्टार्ट कर रहा हूं, यहां से इस वाले घर पे खड़ा हूं, मेरे पास चॉइस है मैं यहाँ पे चोरी करूं या ना करूं। ठीक, मैं यहाँ पे सीधा इंडेक्स ही लिख रहा हूं, मैं पूरे एरे को नहीं लिख रहा हूं। तो इंडेक्स इक्वल टू मैंने सिक्स लिख दिया। मेरे पास चॉइस है मैं इस वाले घर पे चोरी करूं या ना करूं। अगर मैंने यहाँ पे चोरी कर ली तो मेरे पास टोटल कितने रुपए आ गए, दस रुपए आ गए प्लस, ठीक, हाँ जी दस रुपए कलेक्ट हो गए। हाँ जी, मुझे पता मैं यहाँ पे चोरी नहीं कर सकता, लेकिन अब इसके आगे वाले घर पे चोरी कर सकता हूं। तो मैं कहां पे पहुंच गया, इंडेक्स फोर पे। क्लियर? हाँ जी, सेम कहानी होगी। अगर मैंने सिक्स्थ वाले इंडेक्स पे चोरी नहीं करी, यहाँ पे अगर मैंने चोरी नहीं करी तो अब मैं यहां से चोरी करना स्टार्ट कर सकता हूं, तो मैं फिफ्थ इंडेक्स पे पहुंच गया। क्लियर है? हाँ जी, अब यहां से तो मुझे जीरो रुपीज मिलेंगे अगर मैं चोरी नहीं करी तो जीरो प्लस जो भी ये आएगा। क्लियर? हाँ जी, अब मैं फोर्थ वाले पे हूं। अब फोर्थ में मेरे पास चॉइस है मैं वहां से चोरी करूं या ना करूं। अगर मैंने चोरी कर ली तो मेरे पास कितने रुपए आ जाएंगे, दो रुपए आ जाएंगे, प्लस जो यहां से अब आएगा, मुझे पता मैं इस पे चोरी नहीं कर सकता क्योंकि यहां पे चोरी कर लिया है, तो इसके आगे वालों पे चोरी कर सकता हूं। तो सेकंड वाले इंडेक्स पे पहुंच गया। फोर्थ वाले पे हूं, फोर्थ वाले से अगर मैंने चोरी नहीं करी तो मैं कहां से चोरी शुरू कर सकता हूं, थर्ड वाले इंडेक्स से चोरी शुरू कर सकता हूं। क्लियर? अगर मैं इस सेकंड वाले से अगर मैंने चोरी कर ली तो दो रुपए आ गए, हाँ जी, प्लस उसके बाद अगर मैंने यहां पे चोरी करी, यहां नहीं कर सकता, यहां से मैं चोरी करना स्टार्ट कर सकता हूं। और अगर चोरी नहीं करी, अगर मैंने सेकंड इंडेक्स से चोरी नहीं करी तो यहां से मैं चोरी करना स्टार्ट कर सकता हूं। क्लियर है चीज? हाँ जी। अब ये जीरो वाला घर है, अब तो मेरे पास एक ही घर बचा है, हाँ जी, तो मैं यहां से क्या रिटर्न कर सकता हूँ, सेवन रिटर्न कर सकता हूँ कि मैक्सिमम मैं सात ही रुपए चुरा सकता हूँ जब मेरे पास सिर्फ एक ही घर होगा। जब मेरे पास सिर्फ एक ही घर है तो मैक्सिमम कितना अमाउंट आप चु, चु, चुरा सकते हो, जब एक ही बचा है तो सात ही रुपए चुरा सकते हो, इसलिए मैं यहाँ से सेवन रिटर्न कर रहा हूँ। इसको ध्यान से देना। क्लियर? हाँ जी, कि मुझे रिटर्न क्या करना होता है जब मेरे पास एक ही घर बचा है, कि अगर आपके पास एक ही घर है और आपको बोलेगा मैक्सिमम अमाउंट आप कितना चुरा सकते हो जब आपके पास एक ही घर हो, तो भैया उसी घर से पैसे चुराने जितने वहां रखे होंगे, है ना, तो वही मैंने यहाँ पे करा है। चलिए अब मैं यहां पे आ गया इस वन पे, या मैं इधर को आया, वन वाले से आज ऑप्शन है कि वन वाले घर पे चोरी करूं, अगर चोरी कर ली तो तीन रुपए आ गए प्लस, है ना, तो मैं इस पे नहीं कर सकता, लेकिन इसके पहले वाले पे मुझे जाना पड़ेगा। और अगर वन वाले पे नहीं करी तो मैं अब जीरो वाले इंडेक्स पे जा सकता हूँ। क्लियर। अब माइनस वन में तो कोई घर प्रेजेंट ही नहीं है, जब कोई घर प्रेजेंट ही नहीं है तो कितने रुपए चुरा पाएगा, जीरो ही रुपए चुरा पाएगा। तो यहां से क्या रिटर्न हुआ है मेरे पास, तीन रिटर्न हुआ है। क्लियर। इधर से कितना आएगा, जीरो वाला घर पे कितने हैं, सात, तो ये सेवन रिटर्न करेगा। क्लियर। तीन और सात में से मैक्सिमम कौन है, सेवन, तो ये ऊपर सेवन रिटर्न करेगा। क्लियर। टू प्लस सेवन कितना आता आपके पास, नाइन, हाँ जी, और यहां से सेवन है, यहां से क्या है, नाइन है, मैक्सिमम कौन है, नाइन, तो ये ऊपर रिटर्न नाइन करेगा। कौन, ये टू वाला। क्लियर। हाँ जी, दो और नौ कितना होता है आपके पास, ग्यारह होता है। क्लियर। तो इधर से तो आपको ग्यारह रुपए आ रहे हैं, इधर से अब हम चेक कर लेते हैं, थ्री वाला घर चोरी करूं या ना करूं। चोरी कर दी अगर थर्ड वाले घर पे तो आठ रुपए आ गए, प्लस अब क्या होगा, अगर यहां पे चोरी कर ली तो अब मैं यहां पे नहीं कर सकता, यहां वाले इंडेक्स से मैं चोरी करना स्टार्ट कर सकता हूं, और अगर चोरी नहीं करी तो मैं सेकंड वाले इंडेक्स से चोरी करना स्टार्ट कर सकता हूं। तो क्या अब आपको ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम नजर आते हुए दिख रही है यहाँ पे? जी हाँ, मैं अगर आपको देखूं तो ये वन वाला ऑलरेडी मैं यहाँ पे सॉल्व कर चुका हूं, तो यहाँ पे दोबारा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या है मेरी ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम है ना, रिकर्सिव तो बन ही रहा था, हाँ जी, लेकिन अब मुझे पता है एक बार मैंने वन सॉल्व कर दिया तो दोबारा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि वन ने क्या रिटर्न किया था, सेवन, तो ये यहाँ से डायरेक्ट सेवन को रिटर्न कर सकता है। तो आठ और सात पंद्रह, तो फिफ्टीन के पास थ्री के बाद इधर से फिफ्टीन आ गया। टू वाले को क्या मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूं, हम देख पा रहे हैं टू वाला ऑलरेडी सॉल्व है, क्योंकि उसकी वैल्यू क्या आ रही थी नाइन, तो इसने बोला मैं ऑलरेडी सॉल्व हूं। देखो टू को मैं पहले सॉल्व कर चुका हूं जिसका आंसर नाइन आ रहा था, तो दोबारा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, फिर से वो खींचने की जरूरत नहीं है। क्लियर। इधर से पंद्रह आया है, इधर से क्या आया, नौ आया है, तो पंद्रह नौ कितना, सॉरी पंद्रह नौ में से मैक्सिमम कौन है, पंद्रह, तो थ्री वाला क्या रिटर्न करेगा, पंद्रह रिटर्न करेगा। क्लियर। हाँ जी, फोर को इधर से क्या मिला है, ग्यारह, इधर से क्या मिला है, पंद्रह, तो ये ऊपर क्या रिटर्न करेगा, जो मैक्सिमम होगा, तो इसने ऊपर रिटर्न पंद्रह किया है। क्लियर। हाँ जी, तो ये अगर आप यहाँ पे देखोगे पंद्रह दस, इधर से सिक्स वाले को पच्चीस रुपए मिले, इधर को जाएगा। फिफ्थ वाला घर है, चोरी कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता। अगर फिफ्थ वाले घर से चोरी कर ली तो एक रुपया मिल गया। अब आप यहाँ पे चोरी नहीं कर सकते, लेकिन इस वाले घर से आप चोरी करना स्टार्ट कर सकते हैं। क्लियर है ये चीज? हाँ जी। और अगर आपने फिफ्थ वाले घर पे चोरी नहीं करी तो अब आप यहां से चोरी करना स्टार्ट कर सकते हैं। अब अगर आप यहां पे देखोगे कि मैं थ्री वाले के लिए ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूं, ये देखो थ्री के लिए मैं ऑलरेडी फिफ्टीन आंसर निकाल चुका हूं, तो दोबारा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो ए का पंद्रह क्या आएगा, इधर से सोलह आएगा। हाँ जी। फोर्थ वाला को अगर मैं देखूं, फोर्थ वाले को क्या मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूं? हाँ जी, क्योंकि मुझे पता है फोर्थ का आंसर फिफ्टीन आ रहा था, तो दोबारा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो इधर से फिफ्टीन आया, सोलह पंद्रह में से बड़ा कौन है, मेरा सोलह है, तो ऊपर सोलह चला गया।
क्लियर है ये चीज? हाँ जी। अब इधर से 25 आया है, इधर से 16 आया है, जो मैक्सिमम होगा वो बाहर आ जाएगा। तो इसी तरीके से हमने अपनी इस प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। क्या इसमें कोई भी आपको दिक्कत नजर आते हुए नजर आई? नहीं आई। तो इस तरीके से हमने बड़ी आसानी से अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। तो इसका अगर मैं फंक्शन लिखने की कोशिश करूं, इसको मैं रॉबरी का नाम दे देता हूं कि मैक्सिमम आप कितने रुपए चुरा सकते हो। तो मैं एक इंटीजर एन ले लेता हूं या फिर इंडेक्स ही मैं उसको मान लेता हूं, एक इंटीजर इंडेक्स, क्लियर? हाँ जी। और एक वेक्टर इंटीजर नम्स जो मुझे चाहिए होगा। नम्स के अंदर ही क्या रखे हुए हैं? पैसे रखे हुए हैं। इस तरीके से लिख सकता हूं। हाँ जी। मुझे पता है अगर मेरा index equal to equal to base के साथ क्या है, जीरो हो गया, तो रिटर्न क्या करना पड़ता है, नम्स जीरो के अंदर जो भी रुपया रखा गया। क्लियर? हाँ जी। और अगर मेरा इंडेक्स लेस देन जीरो होता है तो रिटर्न क्या करना होता है, जीरो। देखिए आप अगर यहां पे देखोगे जब मेरे इंडेक्स की वैल्यू जीरो पहुंच गई तो जो नम्स जीरो के अंदर की वैल्यू थी उसी को रिटर्न करना पड़ता है। क्लियर? क्योंकि यहाँ पे मैं क्या फाइंड कर रहा हूं कि maximum amount rob from n houses, maximum amount rob from zero houses या जीरो इंडेक्स हाउसेस। क्लियर? तो वहां से मैं सिर्फ सात ही रुपए चुरा सकता हूं। क्लियर? हाँ जी। तो मैंने सात ही रिटर्न कर दिया। और जब इंडेक्स की वैल्यू नेगेटिव आती है तो मैं क्या रिटर्न करता हूँ, जीरो, क्योंकि वहां पे कोई घर ही प्रेजेंट नहीं है। जब घर ही प्रेजेंट नहीं है तो रिटर्न जीरो, नहीं तो रिटर्न मैक्सिमम ऑफ, अगर आप इस वाले इंडेक्स पर प्रेजेंट हैं तो जो भी वहां पे अमाउंट प्रेजेंट है नम्स ऑफ इंडेक्स, अगर मैंने इस घर से चोरी कर ली तो अब मुझे क्या जाना पड़ेगा, उसके एक घर आगे। क्लियर? हाँ जी। तो मैं वहां पे ले सकता हूं plus robbery of I minus two, है ना? हाँ जी, क्योंकि एडिशन वाले में चोरी नहीं कर सकता तो उसका जो पहले उसमें मैं चोरी कर सकता हूं। नम्स को भेज दिया, कॉमा। अब मेरे पास चॉइस है, मैं इस इंडेक्स में चोरी करूं ना करूं, चोरी कर ली तो ये आ गया, नहीं करी तो रॉबरी मैक्सिमम कितनी मैं रॉबरी कर सकता हूं, आई माइनस वन नम्स। इस तरीके से हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करा। तो ये इसका रिकर्सिव फंक्शन हमने इस तरीके से लिख दिया, जो भी इनमें से मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर में आ जाएगा। क्लियर है? हाँ जी, कि मेरे पास चॉइस है, मैं यहाँ पे चोरी करूं या ना करूं। अगर चोरी कर ली तो मेरे पास पर्टिकुलर अमाउंट आ जाएगा, नहीं करी तो नहीं आएगा। तो इन दो केस में जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा, एज सिंपल एज that. जो मैं बोल रहा हूं वही मैं लिख रहा हूं। क्लियर? हाँ जी। अब इसको Dynamic Programming में कैसे कन्वर्ट करें, इसको Dynamic Programming में कैसे कन्वर्ट करें, देखो यहाँ पे हम किसको देख रहे हैं, इंडेक्स को देख रहे हैं, है ना? हाँ जी। तो सबसे पहले हमें अपनी डीपी का साइज क्रिएट करना पड़ेगा। तो ये सिक्स है, फाइव है, फोर है, सिक्स की वैल्यू डीपी, इसकी इंडेक्स की वैल्यू क्या क्या आई है, छह आई है, पांच आई है, चार आई है, तीन आई है, दो आई है, एक आई है, जीरो आई है और इवन नेगेटिव तक गई है। क्लियर? तो मुझे पता नेगेटिव में तो इंडेक्सेस मैं नहीं लिख सकता, जब भी मैं अपने वेक्टर को बनाऊंगा उसको नेगेटिव में तो नहीं ले सकता। तो इस केस से हम कैसे बचते हैं, इस केस से कैसे बचना है जब ये नेगेटिव में जा रहा है, क्योंकि पहले मुझे क्या ढूंढना है, डीपी का साइज ढूंढना है।
डीपी का साइज ढूंढना है। तो मैं देख पा रहा हूं कि इंडेक्स की वैल्यू कहां से कहां तक जा रही है, तो ये छह पांच चार तीन दो एक जीरो इवन नेगेटिव तक ये जा रहा है। तो लेकिन मैं नेगेटिव पे उसको लेके नहीं जाना चाहता, है ना, क्योंकि मुझे पता है अगर मैं इसके साइज को सेवन ले लेता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अगर मैं इसको आठ साइज का ले लेता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अगर एट साइज का ले लेता हूं, ठीक है, तो ये माइनस वन को दर्शाएगा कौन, क्योंकि मुझे पता है इस इंडेक्स सिक्स की वैल्यू डीपी सिक्स के अंदर होगी, इस इंडेक्स फाइव की वैल्यू डीपी फाइव के अंदर होगी, इसकी DP four, DP three, DP two, DP one, DP six, मतलब इस डीपी सिक्स वाले इंडेक्स के अंदर इस वाले की वैल्यू स्टोर होगी। क्लियर, इसकी डीपी फाइव के अंदर, लेकिन इसकी कहां होगी? तो इस केस से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि भाई मैं इस नेगेटिव वाले केस में कभी पहुंचू ही ना। क्लियर, हाँ जी, तो इस नेगेटिव वाले केस में मैं कब पहुंच रहा हूं, इस वन की वजह से पहुंच रहा हूं, इस वन की वजह से पहुंच रहा हूं। क्लियर, तो ये वन ही तो पहुंचा रहा है मुझे कि वन से मैंने अगर चोरी कर ली, हाँ जी, तो तीन प्लस ये इधर आ जा रहा है, है ना, और फिर अगर नहीं करी तो यहाँ आ जा रहा है। ठीक है, इस केस में मैं नहीं पहुंचना चाहता, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसी वन से आंसर को रिटर्न करना पड़ेगा ताकि मैं इस माइनस वन वाले केस में ना आऊं। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर आप यहाँ पे ध्यानपूर्वक दोगे तो ये वन एक्चुअल में कर क्या रहा है, ये वन एक्चुअल में कर क्या रहा है, ये तो कर रहा है कि अगर मैंने वन वाले घर से चोरी कर ली तीन रुपए प्लस ये जीरो कॉमा जीरो वाले से कितना आ रहा है, तो जो इनमें से मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर आ रहा है, है ना। हाँ जी, maximum of three comma seven, वही तो रिटर्न हो रहा है इससे। हाँ जी, तो मैं यहाँ पे ले सकता हूं कि जब मेरे पास सिर्फ दो घर ही प्रेजेंट है, दो घर प्रेजेंट है, तो मैं मैक्सिमम कितनी चोरी कर सकता हूं जब दो ही घर प्रेजेंट है। अगर मैं यहाँ पे हूं तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं ये जीरो इंडेक्स है, वन इंडेक्स है, तो भैया इसकी यहाँ पे मैं लिख सकता हूं कि मैक्सिमम ऑफ नम्स जीरो और नम्स वन में जो अमाउंट होगा वही रिटर्न कर दो, जब index equal equal to one होगा, वही तो रिटर्न कर रहा है ये, वही तो रिटर्न कर रहा है। ये इसने क्या करा, नम्स वन की वैल्यू उठाई थ्री प्लस जीरो आने वाला है, तो ये तो ये हो गया, और इधर से क्या आएगा, नम्स जीरो की वैल्यू, ये जीरो, तो इनमें से जो मैक्सिमम है, है वही तो मैं रिटर्न करता हूं। हाँ जी, तो मैं डायरेक्ट इसी को रिटर्न कर सकता हूं, बिल्कुल कर सकता हूं। तो इसलिए मैं यहाँ पे इस कंडीशन को काट के कुछ ऐसा लिख सकता हूं कि अगर मेरा इंडेक्स की value equal to equal to one के बराबर होती है तो रिटर्न कर देना कितना, maximum of nums zero comma nums one. इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो, जब आपके पास दो घर है तो दो घर से आप मैक्सिमम कितनी चोरी कर सकते हो, कितनी चोरी कर सकते हो। पहले वाले जो इंडेक्स है जीरो इंडेक्स, अब फर्स्ट इंडेक्स में जो मैक्सिमम होगा वही तो रिटर्न करूंगा, उतनी तो मैक्सिमम चोरी कर सकते हो, क्योंकि दोनों घर में एक साथ चोरी तो नहीं कर सकते। हाँ जी, दोनों में घर में से एक ही घर में चोरी करना पड़ेगा। हाँ जी, किस घर में करोगे जहां पे ज्यादा पैसा रखा गया होगा, या तो नम जीरो या नम वन में जिसमें मैक्सिमम पैसा रखा गया वहीं से चोरी करूंगा। जब आपके पास सिर्फ एक ही घर प्रेजेंट है तो उसी घर से चोरी करना पड़ेगा नम जीरो।
जब दो घर प्रेजेंट है, कौन से घर से चोरी करोगे? जहां पे मैक्सिमम पैसा रखा गया होगा। तो मैक्सिमम ऑफ नम जीरो और नम वन में जो भी मैक्सिमम आएगा, इस तरीके से सोचना है। क्लियर है? यहाँ पे भी आप इसको इस तरीके से डिबग कर सकते हो कि यहाँ पे ये हो क्या रहा था। क्लियर? हाँ जी, ये नम्स वन की वैल्यू है, ये नम्स जीरो की वैल्यू है, यही आ रही है, जो उनमें से मैक्सिमम आ रहा था वही तो मैं ऊपर रिटर्न कर रहा था। हाँ जी, तो ये केस से बचने के लिए। क्लियर? हाँ जी, तो अब मैं इस वाले केस में कभी भी नहीं जाऊंगा, ये नीचे वाले नेगेटिव वाले केस में। क्लियर? हाँ जी, अब मुझे पता है कि अब मैं अपनी डीपी जो मेरा ये इंडेक्स है कहां कहां चेंज हो रहा है, six five four three two one zero, तो ये कितना जा रहा है, कहां से कहां तक जा रहा है, ये जा रहा है मेरा zero one two three four five six, तो ये सेवन साइज तक जा रहा है। तो अगर मैं इसका एन का साइज देखूं, एक दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है, तो जो मेरी डीपी का साइज होगा वो कितना होगा, एन साइज का ही मेरा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो एरे है इसका साइज कितना है, सेवन है। क्लियर? और उतनी साइज की मेरी डीपी बनने वाली है, क्योंकि भैया इंडेक्स सिक्स से शुरू हो रहा है, फाइव से हो रहा है, फोर से हो रहा है, थ्री से हो रहा है, टू से हो रहा है, वन से हो रहा है और जीरो से हो रहा है। मैं आपको इस तरीके से इसलिए बता रहा हूं, देखो कई लोग आप देखोगे वो बाय डिफॉल्ट हर चीज को एन प्लस वन लिख देंगे, हर चीज को। लेकिन मैं आपको दोस्त बताना चाह रहा हूं, आप या तो इंटरव्यू में जाके फंसोगे अगर आपने इसको ढंग से डिफाइन नहीं किया कि मैंने ये निकाला कैसे। वो बंद बुद्धि या मैं बुद्धि वाला दिमाग मत लगाना, ये डीपीएन का साइज निकला कैसे। ठीक, मैंने नेगेटिव वाला केस को हटा दिया क्योंकि अब नेगेटिव केस में मैं पहुंच नहीं सकता। इंडेक्स वैल्यू कहां कहां से जा रही है, छह पांच, क्योंकि इन्हीं फंक्शन की वैल्यू को मुझे रिजर्व करके रखना पड़ता है, है ना। तो डिफरेंट जितने भी डिफरेंट टाइप के फंक्शन यहाँ पे बन सकते हैं, कौन कौन से बन सकते हैं, ये सिक्स वाला, फाइव वाला, फोर वाला, थ्री वाला, टू वाला, वन वाला, जीरो वाला। क्लियर? हाँ जी, तो यही बन सकते हैं। तो ये टोटल कितने, सात है। क्लियर? तो ये सेवन किसके इक्वल है, इसी इसी के इक्वल तो है जो एरे का साइज मेरा है सेवन, है ना। इसलिए यहाँ पे डीपी का साइज कितना होगा, डीपी एन। क्लियर? हाँ जी, तो अब मैं यहाँ पे इसको डाल सकता हूँ इजीली। तो यहाँ पे मैं डीपीएन को पास कर सकता हूँ easily, vector integer DP N, sorry DP ऐसा रेफरेंस। यहां पे मैं लिख सकता हूं कि इफ डीपी ऑफ इंडेक्स अगर आपका ऑलरेडी वैल्यू निकाल चुके हो तो रिटर्न कर दो डीपी ऑफ इंडेक्स को। ठीक, हाँ जी, ओके, यहां पे मैंने गड़बड़ कर दी थी, ये इंडेक्स माइनस टू और इंडेक्स माइनस वन होगा, इंडेक्स माइनस टू और ये हो जाएगा मेरा इंडेक्स माइनस वन। गलती से मैंने आई लिख दिया था, ठीक, हाँ जी, क्लियर, गलती से लिख दिया था I minus one I minus two, ठीक, हाँ जी। और यहीं पे इसकी वैल्यू को स्टोर भी करूंगा, डीबी ऑफ इंडेक्स में क्या डाल दीजिए, जो भी इसकी वैल्यू आएगी। और इस तरीके से हमने अपनी इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर दिया। क्लियर? हाँ जी, तो यहाँ पे पहले हमारा जो ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी दी, अगर इसमें सिर्फ मैं रिकर्सन यूज करता तो एक्सपोनेंशियल चली जाती है ना, तो ये एक ही केस को बार बार सॉल्व करना पड़ता। देखिए अब इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो अप्रोक्सीमेटली कितनी आ जाएगी, order of N time. Clear है ये चीज? हाँ जी।
और इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आ जाएगी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आपकी कितनी आ जाएगी, अगर मैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं, ये तो रिकर्सिव फंक्शन और उसके बाद जो डीपी का साइज आपने लिया है, इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया। क्लियर है ये चीज? हाँ जी, कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कैसे निकली। आप एक तरीके से ऐसे देख सकते हैं कि भैया मैंने सिक्स को एक ही बार सॉल्व किया है, फोर को भी एक ही बार सॉल्व किया, जब दोबारा आएगा तो उसका रिजल्ट ऑलरेडी स्टोर होगा। तो टोटल आपने कितने डिफरेंट टाइप की वैल्यू निकाली है, इन्हीं को तो सॉल्व कर रहे हो आप रिकर्सन की हेल्प से, इनकी वैल्यू तो फाइंड कर रहे हो, हाँ जी, तो इनकी वैल्यू फाइंड कर रहे हो तो इन्हीं को मैंने निकाल दिया। तो इस तरीके से इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकल गई। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, order of n plus order of n, इस तरीके से। देखो जब मैंने फोर को यहाँ पे करा था तो यहाँ पे जब अगली बार आया तो मैंने ऑलरेडी ये सॉल्व था, तो मैंने इसको फर्दर सॉल्व नहीं किया, क्लियर, तो एक ही बार उसको सॉल्व किया, क्लियर, तो वो रिटर्न मैंने कर दिया। इस तरीके से मैंने इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल दी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकाल दी, और इस तरीके से आसानी से हमने अपनी जो हाउस रॉबर प्रॉब्लम थी इसको बड़ी आसान तरीके से सॉल्व कर दिया। चलो बढ़ते हैं अब इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। चलिए हम अपने फर्स्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, हाउस रॉबर प्रॉब्लम। तो सबसे पहले एक इंटीजर एन ले लेता हूं equal to numbers dot size, ताकि इसका मुझे साइज पता चल पाए। क्लियर? हाँ जी। अब रॉबर वाला जो अपना फंक्शन है उसको कॉल करते हैं, उसमें हम पास करेंगे लास्ट वाले इंडेक्स को। हाँ जी, तो एन माइनस वन मुझे लिखना पड़ेगा, उसी के साथ ही मुझे इस नम्स को पास करना पड़ेगा। अब ये जो भी रिटर्न करके देगा उसको मैं आंसर में रिटर्न करवा दूंगा। चलिए, integer robber integer index comma vector integer nums, इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया। अब जब मैंने ये लिख दिया उसके बाद मुझे क्या करना है, उसके बाद अब स्टेप बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले बेस केसेस देख लो। अगर index equal to equal to zero है, जब मेरे पास सिर्फ एक ही घर है, तो मैक्सिमम मुझे कितना प्रॉफिट निकाल सकता हूं मैं, कितने मैक्सिमम की चोरी कर सकता हूं, सिर्फ नम जीरो की। हाँ जी, जब मेरे पास index equal to equal to one है उस टाइम पे कितनी की चोरी कर सकता हूं मैं, ठीक है, जब दो ही घर हैं जीरो वन इंडेक्स वाले, जो मैक्सिमम होगा, क्योंकि एक ही घर से चुरा सकता हूं पैसे, या तो नम्स जीरो वाले से या नम्स वन वाले से, बहुत आसानी से। और लास्ट में रिटर्न कर दो, वरना मैक्सिमम ऑफ, अगर मैंने इस इंडेक्स वाले घर से पैसे चुरा लिए तो ये ले लिए मैंने इंडेक्स वाले घर से पैसे, प्लस अब मैं इसके आगे वाले इंडेक्स पे नहीं जा सकता, उससे दो वाले पहले पे जाना पड़ेगा। तो robber index minus two comma nums, और अगर पैसे नहीं चुराए तो मैं इसके आगे वाले पे बिल्कुल आराम से जा सकता हूं, index minus one comma nums, इसको रिटर्न कर देंगे। तो चलिए रन करते हैं।
तो हमारे बेस टेस्ट केसेस पास। अब मुझे यहाँ पे डीपी का Introduction करना है। डीपी का साइज मेरा कितना होगा, वेक्टर इंटीजर डीपी ऑफ कितना, एन कॉमा माइनस वन, और इसमें मैं डीपी को पास कर दूंगा क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे जो मेरा फंक्शन है इंडेक्स, ठीक है, ये चेंज हो रहा है कहाँ से कहाँ तक, इसकी वैल्यू एन माइनस वन से लेके जीरो तक जा रही है, इसलिए डीपी का साइज एन मैंने ले लिया। तो सबसे पहले बेस केसेस हैंडल कर लेते हैं, ठीक है, हाँ जी, कि अगर मेरा DP of index not equal to minus one तो रिटर्न क्या कर देना है, DP of index, as simple as that. और जो भी ये रिटर्न करके देगा उसको डीपी ऑफ इंडेक्स के अंदर स्टोर करा दो। क्लियर? हाँ जी, तो ये डीपी ऑफ इंडेक्स क्या स्टोर कर रहा है कि भैया maximum amount robbed from index I. Clear? हाँ जी, इस वाले इंडेक्स तक कितना मैक्सिमम अमाउंट मैं चोरी कर चुका हूँ। ओके, कुछ एरर्स आई है। ओके ओके, ये कह रहा है डीपी डिक्लेयर नहीं करा है। ओके, यहाँ पे मैंने डीपी को लिखना भूल गया था, वेक्टर इंटीजर डीपी, और इसी के साथ ही मुझे यहाँ से डीपी पास करा और यहाँ पे भी मुझे डीपी को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। चलिए, इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब रन करते हैं तो हमारे टेस्ट केसेस पास, इसको सबमिट करते हैं अपने कोड को, और हमारा कोड बहुत ही आराम से सबमिट हो गया। तो चलो, Top Down Approach हमने देख लिया, अब हम बढ़ते हैं बॉटम अप की ओर। अब हम इस प्रॉब्लम को Bottom Up Approach से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। टॉप डाउन हमने देख लिया, अब टेबुलेशन मेथड या बॉटम अप मैं कहूं उससे मैं इसको कैसे सॉल्व कर सकता हूं। तो मेरा टेबुलेशन क्या कहता है कि सबसे पहले हमारे पास जो डीपी है उसको, उसी को तो फिल करना है मुझे, हाँ जी, तो उसको ले लेता हूं zero one two three four five six, ये मेरी डीपी मेरे पास प्रेजेंट यहाँ पे है। जो टेबल मेरे पास दे रही थी ये नम्स वाला, इसको लिख देता हूं सात तीन दो आठ, सात तीन दो आठ एक दो दस, ऐसी है मेरे ख्याल से, अगर मैं गलत नहीं हूं। अच्छा ओके, टू वन टेन है, ओके। और ये वाला एरे तो मेरे को गिवन था, इसका नाम क्या था, नम्स था। क्लियर? हाँ जी, ऐसे करके मैंने इसको प्यार से लिख दिया। अब मुझे अपनी डीपी को तो भरना पड़ता है जो टेबल यहाँ पे दे रखी है। तो सबसे पहले मैं क्या भरता हूँ, बेस केस। बेस केसेस अगर मैं यहाँ पे देखूं, इंडेक्स जीरो पे क्या रिटर्न करना है, नम्स जीरो। बहुत आसान तरीका है। तो नम्स जीरो की वैल्यू है सेवन। अब मुझे वैल्यू भरनी है, अगला बेस केस क्या है मेरे पास, मेरा अगला बेस केस है जब index equal to equal to one होगा, तो जो नम जीरो और नम्स वन में से मैक्सिमम होगा वो मैं यहाँ पे भर दूंगा। क्लियर? तो इसको भरूंगा सात तीन में से मैक्सिमम कौन है, सात, तो यहाँ पे सेवन आ गया।
क्लियर? हाँ जी, तो ये सेवन क्या दर्शा रहा है कि मैक्सिमम आप कितना अमाउंट चुरा सकते हो, ठीक है, अगर मैं इन दो घर को ले लूं। क्लियर? तो अभी तक मेरे पास सात ही मैक्सिमम आंसर है। अब मुझे बाकी वैल्यूज को भरना है। मुझे पता है कि जब मैं Top Down Approach को फॉलो कर रहा था तो मैं कहां से कहां जा रहा था, सिक्स फोर फाइव थ्री ऐसे करके, तो बॉटम अप में मुझे रिवर्स ऑर्डर में जाना पड़ता है। क्लियर? हाँ जी, तो यहाँ पे मैं रिवर्स ऑर्डर में जाऊंगा। तो फॉर लूप को लिख देता हूं, i equal to to से i less than n i plus plus, है ना, एन की वैल्यू क्या है सेवन मुझे दे रखी है। अब यहाँ पे अब जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, यही तो आएगी, ये वाला, है ना। तो डीपी ऑफ आई मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि डीपी ऑफ आई के अंदर क्या भर दो, इंडेक्स में क्या है, आई है, मैक्सिमम ऑफ नम्स आई जो यहाँ पे लिखा हुआ है, नम्स इंडेक्स का नम्स आई, रॉबरी वाला जो फंक्शन है उसका मतलब क्या है, ये रॉबरी का मतलब तो है डीपी। तो जब मैं ये रिटर्न कर रहा हूँ, ये रिजल्ट रिटर्न कर रहा हूँ, इस रॉबरी का जो भी रिजल्ट रिटर्न हो रहा है यहाँ से, वो किसके अंदर जा रहा है, डीपी के अंदर। तो ये रॉबरी के अंदर ही तो जा रहा है, रॉबरी का रिजल्ट किसके अंदर जा रहा है, डीपी के अंदर। तो रॉबरी की जगह में क्या आ जाएगा, डीपी आ जाएगा, plus DP of I minus two comma DP of I minus one. इस तरीके से मैंने इसको सॉल्व कर दिया। ये देखो डीपी आई माइनस वन, और लास्ट में मैं रिटर्न कर दूंगा किसको, रिटर्न क्या हो जाएगा, डीपी एन माइनस वन, ये मेरा रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि लास्ट इसमें जो भी वैल्यू होगी वो मैं रिटर्न कर दूंगा। अब वैल्यू कैसे भरेगी वो उसकी बात कर लेते हैं। अब मैं यहां पे खड़ा हूं, ठीक है, सेकंड वाले घर पे खड़ा हूं, ठीक है, मैक्सिमम अमाउंट मैं कितना चुरा सकता हूं। यहां पे अगर मैं देखूं ये क्या कह रहा है कि अगर मैं दो रुपए चुरा लूं plus DP I minus two, इसके ये वाला, ठीक है, यहां से सात रुपए, कॉमा अगला क्या है मेरे पास सेवन है, इनमें से मैक्सिमम कौन है, नाइन है, तो यहां पे आ जाएगा नाइन। क्लियर है ये चीज? हाँ जी, वही वैल्यू मैं यहाँ पे भर रहा हूं। दूसरे तरीके से आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि मैक्सिमम अमाउंट मैं कितना चुरा सकता हूं, यहां का मुझे पता है, यहां तक का सात रुपए, यहां तक का सात रुपए, यहां पे मुझे भरना है। तो अगर मैं यहां से पैसे चुरा लेता हूं दो रुपए, हाँ जी, तो मुझे पता है कि अब मैं इस वाले घर पे चोरी नहीं कर सकता, हाँ जी, लेकिन इसके घर पहले वाले घरों पे चोरी कर सकता हूं। तो मैक्सिमम अमाउंट कितना मेरे पास कलेक्ट होगा अगर मैं इसके पहले वाले सारे घरों पे चोरी करता हूं, तो वो सात रुपए। क्लियर? और अगर मैं इस सेकंड वाले घर पे चोरी नहीं करता, इस वाले घर पे चोरी नहीं करता हूं, क्लियर, तो उसका मतलब क्या है कि उसके पहले वाले घरों तक मैक्सिमम अमाउंट कितना आया है, वो था सात रुपए। तो इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर होगा। क्लियर? हाँ जी, अब इसको और भरेंगे और अच्छे से समझ आएगा। अब मान लो मैं यहां पे आ गया, मैं मैक्सिमम अमाउंट कितना कलेक्ट कर सकता हूं जब मेरा इंडेक्स थ्री है, ठीक। तो या तो यह है कि मैं इस वाले घर पे चोरी कर लूं आठ रुपए, अगर मैंने इस घर पे आठ रुपए चुरा दिए, आठ रुपए यहां से चुरा दिए, ठीक है, तो उसके बाद मैं यहां से नहीं चुरा सकता, हाँ जी, लेकिन इसके पहले वाले घरों से चुरा सकता हूं। तो इसके पहले वाले घरों का जो मैक्सिमम अमाउंट है वो कितना है, वो इसी के अंदर तो स्टोर है, हाँ जी, कि मैं सात रुपए तक चुरा सकता हूँ। क्लियर? हाँ जी। अगला क्या है कि मैं इस वाले घर से पैसे ना चुराऊं, अगर नहीं चुराता तो मेरे पास चॉइस है कि यहां से पैसे चुराने का, ठीक है, हाँ जी। तो यहां यहां तक मैं मैक्सिमम कितने रुपए चुरा सकता हूं, नौ रुपए।
तो आठ सात पंद्रह कॉमा नौ, मैक्सिमम कौन है? पंद्रह, तो पंद्रह इसलिए आया है। यहां से भी देखोगे तो पंद्रह ही आएगा। इस तरीके से समझना है, क्लियर। आपको ना बॉटम अप को भी भरना आना चाहिए, बिल्कुल लॉजिकल है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखो यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, अब मुझे मान लो इस वाले घर, इस वाले डीपी को भरना है, तो ये क्या कर रहा है कि मैक्सिमम अमाउंट में कितना चुरा सकता हूं इस वाले इंडेक्स तक, क्लियर। हाँ जी, या तो मैं इस वाले घर पे चोरी कर लूं या ना करूं। अगर मैं यहां से दो रुपए चुरा लिए, क्लियर, दो रुपए चुरा लिए, तो मुझे पता मैं इस घर से चोरी नहीं कर सकता, लेकिन यहां से पहले वाले घर से चोरी कर सकता हूं। तो यहां से पहले वाले जो घर है, यहां से मैं मैक्सिमम कितना अमाउंट चुरा सकता हूं, वही तो इस डीपी के अंदर स्टोर है, इस वाले डीपी के अंदर। हाँ जी, ये डीपी टू क्या दिखा रही है कि maximum amount I can rob from zero first and second index, है ना, तो वही तो ये यहाँ पे स्टोर है। हाँ जी, तो वो नौ आ गया। अगला क्या है कि अगर मैं इस वाले इंडेक्स से पैसे नहीं चुराता हूं तो मतलब कि इसके पहले वालों से मैं चोरी कर सकता हूं। तो ये सारे घर मेरे पास ऑप्शन में अवेलेबल है। तो यहां से मैं मैक्सिमम इन चार घर से कितना मैक्सिमम पैसा चुरा सकता हूं, पंद्रह रुपए। वही तो यहाँ पे स्टोर है डीपी के अंदर, क्या है, maximum amount robbed till ith index, यही तो है डीपी के अंदर। हाँ जी, तो वही मैं यहाँ पे कर रहा हूं। तो यहां से क्या आ जाएगा मेरा पंद्रह, तो इनमें से मैक्सिमम कौन है, पंद्रह, तो भाई मेरे पास पंद्रह यहाँ पे इस तरीके से आ गया। अगला क्या है मेरे पास, अगला मुझे क्या बनना है, फिफ्थ वाला घर बनना है, ये वाला। यहाँ पे कितने रुपए में मैक्सिमम चुरा सकता हूँ, या तो मैं एक रुपए चुरा दूं, हाँ जी, अगर मैं एक रुपए इस घर से चुरा देती यहां से चोरी नहीं कर सकता, लेकिन इसके पहले वाले सारे घरों से आप चोरी कर सकता हूं, ये मेरे पास हो गया है ना। तो यहां से मैं मैक्सिमम कितने रुपए चुरा सकता हूं, वो इसके अंदर ऑलरेडी स्टोर है, है ना, जो कि क्या है, पंद्रह है। और अगर मैंने चोरी नहीं करी, अगर मैंने चोरी नहीं करी तो उसके बाद क्या है, अगर आप इस घर से चोरी नहीं कर सकते हो तो इन घरों से आप मैक्सिमम कितना रुपए चुरा सकते हो, वो उसका आंसर इसके अंदर स्टोर है डीबी फोर के अंदर। तो क्या आ गया आपके पास, सोलह आ गया। क्लियर है? हाँ जी। अब लास्ट ये वाला, इसको आप यहां से भी भर सकते हो, कोई रॉकेट साइन नहीं है। ये क्या दिखा रहा है, nums i ten plus DB I minus two की वैल्यू कितनी है, प्लस पंद्रह दस पच्चीस कॉमा डीबी आई माइनस वन की वैल्यू कितनी है, सोलह, और मैक्सिमम कौन है, पच्चीस, तो इस तरीके से पच्चीस। लेकिन आपको इससे भी भरना आना चाहिए कि आप ना लॉजिकली समझ पाओ कि चीजें हो कैसे रही है। इसको बॉटम अप क्यों कहा गया कि मैं यहां से वैल्यू भरना स्टार्ट कर रहा हूं, एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके, और इस तरीके से मैंने पूरी टेबल को भरता गया और मेरी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई। और इसको सॉल्व करने में मुझे order of n time, order of n time complexity और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लगी है। इस तरीके से क्या कोई दिक्कत आई यहाँ पे इस टेबल को भरने में? कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल आसान तरीके से हमने पूरी टेबल को भर दिया। इवन हमने लॉजिकली भी भर दिया कि डीबी टेबल हमारी दर्शा क्या रही है कि maximum amount robbed from ith index, मैंने कितना इस आईथ इंडेक्स वालों तक मैक्सिमम कितना रुपया चुराया। क्लियर? सेम यहाँ पे अगर मैं सिक्स वाले इंडेक्स पे बात करूं कि भैया यहाँ तक मैंने कितने रुपए चुराए, तो इस घर से अगर मैं दस रुपए चुरा लेता हूँ, ठीक है, तो उसके बाद मुझे पता है यहाँ से नहीं चुरा सकता, लेकिन यहाँ से यहाँ तक मैं सारा पैसा चुरा सकता हूँ। तो यहाँ तक का मैं कितना मैक्सिमम रुपए चुरा सकता हूँ, वो यहाँ पे स्टोर है। तो दस पंद्रह पच्चीस आया था। और अगर नहीं चुराता हूँ यहाँ से पैसे, तो यहाँ तक के घर वालों पे मैक्सिमम कितना रुपए चुरा सकता हूँ, उसका रिजल्ट यहाँ पे स्टोर है। जो उनमें से मैक्सिमम है उस चॉइस को मैं सेलेक्ट कर दे रहा हूँ, बस।
क्लियर? इस तरीके से हमने अपने आंसर को निकाला। अब यहां पे हमने निकाल लिया है बॉटम अप को। अब क्या मैं इसके ऊपर स्पेस ऑप्टिमाइजेशन लगा सकता हूं? स्पेस ऑप्टिमाइजेशन बिल्कुल लगा सकता हूं, क्योंकि अगर मैं आपको ध्यान देने की बात करूं कि मेरा आंसर ये डीपीआई, ये क्या मैं इस बिना डीपी को क्रिएट करे भी अपने आंसर को निकाल सकता हूं? ये बिना एक्स्ट्रा स्पेस के बिल्कुल निकाल सकता हूं। क्यों? क्योंकि मुझे पता है जब मैं इसको निकाल रहा हूं इसको, ठीक है, तो इसको सिर्फ प्रीवियस दो की ही जरूरत पड़ रही है। डीपीआई को निकालने के लिए डीपीआई माइनस टू और डीपीआई माइनस वन की जरूरत पड़ रही है। ये नम्स आई तो मुझे इनपुट में गिवन है। क्लियर? हाँ जी, तो मैं बिना इसके भी निकाल सकता हूं, इसको सिर्फ अपने प्रीवियस दो की वैल्यू की जरूरत है। तो क्यों मैं ये एक्स्ट्रा मेमोरी करूं? मान लो एक लाख साइज का है, एक लाख साइज का, तो उसको सिर्फ अपने प्रीवियस दो की ही जरूरत है, है ना? हाँ जी, तो यहाँ पे अगर मैं इसको बिल्कुल बेसिक से जीरो से स्टार्ट करूं, मैं कहां से वैल्यू भरना स्टार्ट कर रहा था? यहां से, है ना? हाँ जी, तो इसको नाम दे देता हूं करंट, इसको दे देता हूं प्रीवियस, और इसको दे देता हूं प्रीवियस टू। क्लियर? या प्रीवियस वन, जो भी आपको नाम देना है। क्लियर? अब इसको भरना कोई रॉकेट साइंस हम मिलने है नहीं, इस तरीके से मैंने नाम दे दिया। तो भैया प्रीवियस के अंदर ये वाली वैल्यू चली जाएगी, प्रीवियस टू के अंदर ये चली जाएगी। अब भर दो बस वही i equal to to से i less than n i plus plus. Current के अंदर क्या आ जाएगा? Maximum of nums i, nums तो वैसे ही रहेगा क्योंकि तो इनपुट में गिवन है, प्लस डीबीआई माइनस टू, ठीक है, ये प्रीवियस टू कॉमा प्रीवियस वाले की, इस तरीके से कर सकता नहीं कर सकता? हाँ जी, ये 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 अगर मैं डीबीआई टू की बात करूं, ये क्या रहा है? DBI minus two, DBI minus two क्या है? Previous two, DBI minus one क्या है? प्रीवियस। क्लियर? हाँ जी, तो मैं बिना इसके अब इसको सॉल्व कर सकता हूं। उसके बाद मुझे इसको निकालना है, तो मुझे अगर इसको निकालना है तो ये प्रीवियस हो जाएगा, ये प्रीवियस टू हो जाएगा, तो उसको अपडेट करते रहो। तो प्रीवियस टू में आ जाएगी प्रीवियस की वैल्यू और प्रीवियस के अंदर आ जाएगी करंट की वैल्यू, बस। उसके बाद क्या हो जाएगा कि प्रीवियस यहां पे पहुंच गया, प्रीवियस टू यहां पे पहुंच गया, और अब करंट बन जाएगा ये, क्योंकि करंट क्या है? इन दोनों का सम, ये यहां ऐसे करके निकल जाएगा, मतलब जो ये इसका कंप्यूटेशन आने वाला है। तो इस तरीके से मैंने अपनी वैल्यू को निकाला और लास्ट में रिटर्न कर दूंगा क्या? करंट। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी निकली? ऑर्डर ऑफ एन टाइम, क्योंकि लूप तो चल ही रहा है, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी निकली? Order of n. अब आपको इस डीपी की जरूरत नहीं है, आपने सीधा इसी से इसको सॉल्व कर लिया। तो इस तरीके से सोचना है आपको, सिर्फ डीपी वाले को देखना है, डीपी में देखना है कि मेरी वैल्यू कहां कहां पे डिपेंड कर रही है, कि जब भी मैं किसी पर्टिकुलर इंडेक्स को निकाल रहा हूं, आई इंडेक्स को, तो आई माइनस वन और आई माइनस टू, मतलब प्रीवियस दो वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, तो मुझे पूरे एरे को लेने की जरूरत नहीं है। तो चलो चलते हैं इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे।
अब अगर मुझे इस सेम प्रॉब्लम को बॉटम अप से सॉल्व करना हो तो कैसे करूंगा? सबसे पहले हम क्या करते हैं, बॉटम अप में बेस केसेस भरते हैं। तो डीपी ऑफ जीरो के अंदर किसकी वैल्यू आ जाएगी, नम्स जीरो की। डीपी ऑफ वन के अंदर किसकी वैल्यू आ जाएगी, मैक्सिमम ऑफ जो हमने यहाँ पे लिख रखा है, है ना, इंडेक्स इक्वल टू वन पे क्या भरना है मुझे, तो इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। ये लीजिए, आराम से हो गया। उसके बाद बाकी वैल्यूज मुझे भरनी है, तो for integer I equal to two से आई लेस देन कहाँ तक, एन तक, आई प्लस प्लस, क्योंकि एन साइज की मेरी डीपी है। क्या भरना है, जो हमने यहाँ पे लिख रखा है, तो इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। कॉपी कर लिया, हाँ जी, और यहाँ पे इसको पेस्ट कर दो, ओके। अब यहाँ पे ये इंडेक्स का मैं क्या लिखा हुआ है, मैंने आई लिखा हुआ है, तो आई से रिप्लेस। मैक्सिमम ऑफ इंडेक्स का क्या लिखा हुआ है, आई लिखा हुआ है। रॉबर, रॉबर क्या है मेरा, रॉबर का रिजल्ट तो मैं डीपी के अंदर स्टोर कर रहा हूँ, हाँ जी, तो DP of I minus two, clear, हाँ जी, DP of I minus two, और फिर यहाँ पे भी DP of I minus one, इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया। और लास्ट में क्या रिटर्न करूंगा, डीपी एन माइनस वन, क्योंकि फाइनल रिजल्ट उसी के अंदर स्टोर हो रखा है। तो इसको रन कर लेते हैं, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। अब मैं आपको एक टास्क देता हूं, मैंने ये कोड लिखा हुआ है, क्या ये कोड बिल्कुल सही रन करेगा अगर मैं इसे सबमिट करूंगा? चलिए देखते हैं। पहले प्लीज थोड़ा सोचो, क्या हमारे पास ये जो कंस्ट्रेंट है ना, क्या इसमें कुछ छूट सकता है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, प्लीज सोचो, प्लीज। मैंने सबमिट कर लिया है और जी हाँ, बिल्कुल छूट रखा है। देखो, जब हमारे उसका साइज सिर्फ वन है, है ना, हाँ, इनपुट का साइज सिर्फ वन है, उस टाइम पे हमारे पास क्या आ रहा है, रन टाइम एरर आ रहा है, क्योंकि उसको मैंने हैंडल किया ही नहीं है मेरे दोस्त। ये देखो, अगर मेरा इनपुट का साइज सिर्फ वन है, ये नम्स का साइज सिर्फ वन है, तो डीपी जीरो के अंदर तो मैंने वैल्यू डाल दी, पर डीपी वन के अंदर कैसे डाल पाओगे, क्योंकि ये मेमोरी तो आपने एलोकेट ही नहीं करी। हाँ जी, क्योंकि डीपी का साइज मैक्सिमम वन ही होगा। हाँ जी, तो मतलब डीपी जीरो के अंदर ही वैल्यू डाल सकते हो, तो उस केस को हैंडल करना पड़ेगा। तो उस केस के लिए ना आप इसी को ले लो कि अगर मेरे डीपी का साइज वन हुआ, टू हुआ, तो मैं इसी को रिटर्न कर दूंगा जो ऊपर से आ रहा है। ये लीजिए, क्लियर। हाँ जी, कि अगर मेरे डीपी का साइज वन हुआ तो भैया ये यही रिटर्न कर देना। रुको, इंडेक्स में कुछ और लिखना पड़ेगा मुझे, इसको कॉपी करते हैं। तो अगर ये कैसे लिखूं इसे, रुको, if n equal to equal to one return क्या कर देना, नम्स जीरो, क्लियर। हाँ जी, if n equal to equal to two, इसको भी लिख देते हैं, इसको भी हैंडल ही कर लेते हैं, तो maximum of nums zero nums one, clear. हाँ जी, अब मैं सबमिट करूंगा, अब ये बिल्कुल आराम से चलेगा। ये सेकंड को मैंने ऐसी डाल दिया, ठीक है। हाँ जी, आप डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, अच्छी हैबिट होती है। अब ये तो मैंने सीख लिए दो जो मेरे पास एज केसेस बच रहे थे, जो एक एज केस मेरे पास बच रहा था, तो मैंने बेस कंडीशन उसको हैंडल कर लिया, ठीक है। आप ऐसे हैंडल बिल्कुल कर सकते हैं। अब मैं बोल रहा हूं इसके अंदर स्पेस ऑप्टिमाइजेशन लगाना है। अगर स्पेस ऑप्टिमाइज करना है तो मुझे डीपीआई किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, DPI minus two, DPI minus one, मतलब प्रीवियस दो वैल्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो चलिए इसको हैंडल करते हैं। कौन सा इसमें रॉकेट साइंस है, इंटीजर करंट, प्रीवियस और प्रीवियस टू।
क्लियर? हाँ जी, प्रीवियस के अंदर किसकी वैल्यू डालूंगा, प्रीवियस क्या हो जाएगा मेरा D P I minus one, और प्रीवियस टू क्या हो जाएगा D P I minus two. तो भैया लिख लो D P I minus two का मतलब क्या है, नम जीरो, ये लीजिए, और डी पी वन मतलब प्रीवियस वैल्यू, ये लीजिए, और इसको हटा दीजिए हम, इसकी जरूरत नहीं है मुझे, है ना। तो हमने इसको आराम से कर लिया, ये I hope आपको समझ आया होगा, है ना। ये तो D P I minus one क्या है मेरा, यही तो है प्रीवियस, अब प्रीवियस टू क्या है D P I minus two, clear? हाँ जी, तो डी पी आई की जगह में क्या जाएगा, करंट, हाँ जी, D P I minus two की जगह में क्या जाएगा, प्रीवियस टू, और D P I minus one की जगह में क्या जाएगा, प्रीवियस, क्योंकि प्रीवियस की दो वैल्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है। ओके, उसके बाद प्रीवियस टू के अंदर किसकी वैल्यू डाल दो, प्रीवियस की, और प्रीवियस के अंदर किसकी वैल्यू डाल दो, मेरे करंट की, ताकि मैं आगे बढ़ पाऊँ, और लास्ट में रिटर्न कर दूंगा अपने करंट महाराज को। तो चलिए रन करते हैं इसको। तो हमने इसको रन किया, आराम से ये रन हुआ। तो ये जो कोड लिखा ना, ऊपर वाले को लिखने की आपको जरूरत है नहीं, इसको हटा देते हैं। तो ये ऑलरेडी हम सॉल्व कर चुके हैं और इसको सबमिट कर दो। बड़े प्यार से हमने इसको सबमिट भी कर दिया, तो ये आराम से चल गया। अब देखो आप में से ना कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे कि भैया जो टॉप डाउन वाला सॉल्यूशन था ना वो तो हंड्रेड परसेंट फास्ट था, और ये जो आप इतना ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन किया ना तो इसमें ये तो बहुत ही स्लो है। देखो ऐसा नहीं है, जो आपको लीट कोड का ये जो ये सबमिशन होते हैं ना, हाँ जी मैंने आपको पहले भी कहा है इसमें कुछ दिक्कतें हो सकती हैं, ठीक है। वहाँ पे वो जब ये प्रोसेस पे गया होगा, जब मेरा कोड सबमिट हुआ होगा तो उस टाइम पे वो क्यू पे अरेंज हुआ होगा, तो वो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उन पर भी डिपेंड करती है। क्लियर? हाँ जी, लेकिन मोस्ट ऑप्टिमाइज कोड हमारा यही है, ठीक। हाँ जी, तो उससे आपको घबराने की जरूरत नहीं कि भैया टॉप डाउन वाले में बेस्ट है और ये इससे तो भैया इस जो मैंने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है, जो मुझे दिख रहा है जो सबमिट होने के बाद वो लेट हो रहा है, नहीं, उसको आपको उतने देखने की जरूरत नहीं है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपनी सेकंड प्रॉब्लम की ओर। यहां तक हमें सब कुछ चमक चुका है।
अब हम अपनी सेकंड प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं जिसका नाम है house robber two. House robber two same problem है जो हमारी प्रीवियस प्रॉब्लम थी, बस इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है कि आपको घर दे रखे हैं ऐसे करके, क्लियर? हाँ जी, कि इनमें इतने इतने रुपए दे रखे हैं, बस इसमें एक छोटा सा चेंज है। इस बार जो ये घर है ये सर्कुलर फॉर्म में, मतलब कि पहले घर में सात रुपए हैं, अगले घर में तीन रुपए हैं, अगले घर में दो रुपए हैं, अगले घर में आठ रुपए हैं, अगले घर में दो रुपए हैं, अगले घर में एक रुपए है और अगला घर में दस रुपए है। तो मतलब जो ये लास्ट वाला इंडेक्स वाला है ये सर्कुलर फॉर्म में है ऐसे करके, क्लियर? हाँ जी, ये पूरा एक सर्कल बन रहा है। अब कंडीशन वही हो जाएगी कि भाई आप एडजेसेंट घर में चोरी नहीं कर सकते। तो इससे क्या पता चलेगा कि अगर मैंने इस जो जीरो इंडेक्स पे अगर जो यहां से अगर चोरी कर ली तो मैं लास्ट वाले इंडेक्स वाले से चोरी नहीं कर सकता, क्योंकि ये क्या है, एडजेसेंट है। एडजेसेंट क्यों है? क्योंकि ये सर्कुलर फॉर्म में है मेरे दोस्त। बस यही इसके अंदर एक ट्विस्ट है। I hope आपको ये क्लियर होगा। तो इसको मिटा देता हूं। ओके, तो मैंने यहां से क्या सीखा कि अगर मैं फर्स्ट वाला इंडेक्स या अगर मैं जीरोथ इंडेक्स से चोरी कर लेता हूं, ठीक, हाँ जी, तो लास्ट इंडेक्स से मैं चोरी नहीं करूंगा।
और अगर मैं जीरो इंडेक्स से चोरी नहीं करता हूं तो मैं लास्ट इंडेक्स से चोरी कर सकता हूं। इन केसेस का मुझे ध्यान देना पड़ेगा। मुझे कौन से केस को देखना पड़ेगा कि भैया ये वाला केस कभी ना आए कि जीरो इंडेक्स से भी मैंने चोरी कर ली और लास्ट इंडेक्स से भी मैंने चोरी कर ली, ये वाला केस कभी नहीं आना चाहिए मेरे को। यही तो केस है जो काम खराब करेगा। हाँ, ऐसा हो सकता है कि मैंने दोनों ही इंडेक्स से चोरी नहीं करी, जीरो से भी और लास्ट से भी, दोनों से चोरी नहीं करी। यही तो चार केस बनेंगे। पहला केस ये है कि जीरो से चोरी कर ली, लास्ट से नहीं करी, जीरो से चोरी नहीं करी, लास्ट से कर ली, ओके ओके, हाँ, जीरो से भी चोरी नहीं करी, लास्ट इंडेक्स से भी चोरी नहीं करी। लेकिन ये वाला केस कभी नहीं आना चाहिए कि आपने जीरो वाले इंडेक्स से भी चोरी कर ली और लास्ट वाले इंडेक्स से भी चोरी कर ली। ये वाला केस आपका कभी नहीं आना चाहिए। अगर ये आएगा तो आपका आंसर गलत आ जाएगा। क्लियर? हाँ जी, कि मैं दोनों इन दोनों घर से एक साथ चोरी नहीं कर सकता। तो ये लास्ट वाले केस को मैं किस तरीके से हैंडल कर सकता हूं बताइए। अगर आपने मेरी रिकर्सन सीरीज को फॉलो किया होगा तो अभी तक आपने आंसर गेस कर लिया होगा कि हम इसको किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। हमें पता है कि ये दोनों एक साथ कभी नहीं आनी चाहिए, कभी नहीं आना चाहिए। तो देखो इसको सॉल्व करने का तरीका बहुत आसान है। मुझे क्या करना है, मैं एक काम करता हूं, मुझे पता है कि मैंने अपनी प्रीवियस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया था। Seven three two eight two one इतना ही था, हाँ जी। तो मैंने इतना ले लिया, इतना ही ये पार्ट लिया, मैंने टेन वाले को इंक्लूड नहीं किया और मैंने बोल दिया कि मैक्सिमम आप कितने रुपए चुरा सकते हो इन घरों से, जैसे हमने प्रीवियस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। मैंने लास्ट वाले को लिया ही नहीं। अब मुझे ये वाला केस कभी आएगा ही नहीं, ये वाला केस कभी आएगा नहीं। मैं ये तो चाहता हूं कि ये केस कभी ना आए कि जीरो इंडेक्स और लास्ट इंडेक्स दोनों से मैंने चोरी कर ली, है ना। बाकी सारे केसेस तो वैसे भी आएंगे नहीं आएंगे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर ये वाला केस नहीं आना चाहिए कि जीरो इंडेक्स और लास्ट इंडेक्स को मैं एक साथ इंक्लूड करूं। ये मेक श्योर करेगा, ये मेक श्योर करेगा कि भैया ये और ये टेन एक साथ नहीं आएंगे। कि मैंने क्या किया, इस टेन वाले को इसका हिस्सा ही नहीं बनाया। अब जब मैंने इसके आंसर निकालने की कोशिश करी तो इसने मुझे आंसर लिख के दिया सोलह, कि आप सोलह रुपए चुरा सकते हो इन घरों से, कि पहले चोरी मैंने सात पे, आठ पे और एक पे कर दी, तो मेरे पास टोटल कितने रुपए आ गए, सोलह रुपए आ गए। क्लियर? हाँ जी। अब ये भी हो सकता है कि मैं सात को ना लूं और इस पार्ट को ले लूं, तो मैंने क्या लिया, three two eight two one ten. मैं इस वाले घर से भी चोरी कर सकता हूं, हाँ जी। तो अगर मैंने इस वाले घर से चोरी कर लिया, ठीक है, तो मैंने अपने एरे का पार्ट इसको बनाया नहीं, इस सेवन को बनाया ही नहीं, पहले वाले इंडेक्स को मैंने अपना पार्ट बनाया ही नहीं, ठीक, हाँ जी। तो अब ये वाला केस मेक श्योर करेगा कि ये वाला केस कभी नहीं आएगा, ये वाला केस कभी नहीं आएगा कि जब मेरा सेवन और टेन वाला एक साथ रहे, ये केस कभी आएगा नहीं, आप देख लो, है ना। तो यहां से कितना आंसर निकलेगा, दस, आठ, अठारह, तीन, इक्कीस। इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर आ जाएगा।
क्या इसमें कोई दिक्कत आई? मैंने कहा यहां से मैंने आंसर निकाला 16, यहां से मैंने आंसर निकाला 21, 16, 21, जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर आ जाएगा। और इस तरीके से मैंने सोच लिया। मैंने क्या देखा था कि भैया जो मेरे पास ओरिजिनल प्रॉब्लम होगी उस ओरिजिनल प्रॉब्लम में मुझे मिक्स और करना है कि जीरो इंडेक्स और लास्ट इंडेक्स वाला मेरे आंसर का पार्ट नहीं रहेगा, ठीक है। कि एक साथ ही मैं जो सबसे पहला घर है, जो सबसे लास्ट वाला घर है, उनमें एक साथ चोरी नहीं कर सकता। बाकी चार केसेस बनेंगे कि भैया पहले से चोरी करी, दूसरे से नहीं करी, या फिर इससे करी, इससे नहीं करी, इससे करी, इससे नहीं करी, ये केस तो चलो मानेंगे, पर ये केस नहीं आना चाहिए। तो इस केस के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मैंने क्या करा, लास्ट वाले घर को हटा दिया, उसको एज्यूम ही नहीं किया, और यहां से मैंने सारे केसेस निकाल दिए कि भैया यहां से सारे केसेस करके मेरा मैक्सिमम मैं कितने रुपए उड़ा सकता हूं। यहां से मैंने पहले घर को हटाया, अब मैंने बोल दिया मैक्सिमम मैं कितने रुपए चुरा सकता हूं। अब इनमें से जो मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर होगा। अब ये प्रॉब्लम कन्वर्ट हो गई House Robber वाली प्रॉब्लम है जो हमने पहले सॉल्व करी थी कि मैं ये वाला एरे पास करूंगा तो मुझे 16 मिल जाएगा, ये वाला एरे पास करूंगा तो मुझे 21 मिल जाएगा, और जो इनमें मैक्सिमम होगा वो मेरी प्रॉब्लम का आंसर होगा। बताइए आसान है या नहीं है? सिर्फ मैंने दो एरे की हेल्प से इसको सॉल्व कर दिया। क्लियर है ये चीज? हाँ जी। अब देखो आप इसको ना उन मेथड से सॉल्व कर सकते हो। अब मैं जो आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूं इसका मोस्ट ऑप्टिमाइज, जो आपको औरों के लेक्चर में भी नहीं मिलेगा, तो वो मैं आपको देने वाला हूं। देखो इसी प्रॉब्लम को मैं ऑर्डर ऑफ एन टाइम में तो सॉल्व कर दूंगा, हाँ जी, order of n space complexity में सॉल्व कर दूंगा, क्योंकि देखो अगर मैं दो एरे ले रहा हूं तो ये भी एक्स्ट्रा स्पेस लेने वाले हैं, भले मैं टॉप डाउन की बात करूं बॉटम अप की बात करूं, ठीक। हाँ जी, लास्ट में आ रहा हूं मैं स्पेस ऑप्टिमाइजेशन पे, स्पेस ऑप्टिमाइजेशन पे, क्लियर? हाँ जी। अब जिस तरीके से मैंने अपनी प्रीवियस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था स्पेस वाले को, इसको उसी मेथड से मैं इसको भी सॉल्व करने वाला हूं। ये वाला मेथड, ये वाला कि भैया इतना बड़ा एरे, इतना बड़ा एरे है, ये वाला, ये तो था एरे, हाँ जी। तो यहां पे मुझे कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, क्लियर? हाँ जी, कि भाई मैं अपना प्रीवियस टू प्रीवियस और करंट ये लूंगा, करंट को लिख देता हूं करंट वन। पहले उसमें मुझे सिर्फ इतने एरे को लेना है, इतने एरे का आंसर निकालना है जो मुझे ओरिजिनल दे रखा है। मैं एक्स्ट्रा एरे अब नहीं बना रहा हूं, एक्स्ट्रा एरे नहीं बना रहा हूं, तो इसी एरे को मुझे लेना पड़ेगा, इसी एरे को मुझे लेना पड़ेगा। तो इसके हिसाब से प्रीवियस टू प्रीवियस और करंट वन डिफाइन होंगे, क्लियर? हाँ जी। तो यहां से लेके यहां तक का ही मैं आंसर निकालूंगा क्योंकि मेरा एरे इतना ही होगा, है ना। और अगले केस में मेरा एरे सिर्फ इतना होगा, इतना, ठीक है, कि वन इंडेक्स से लेके एन माइनस वन इंडेक्स तक, क्लियर। अब पहले वाले में जीरो इंडेक्स से लेके एन माइनस टू इंडेक्स तक, ये मेरा पहला एरे हो गया और ये मेरा सेकंड एरे हो गया, और इसी के ऊपर मैं इटरेट करूंगा। इसी के हिसाब से मैं प्रीवियस टू प्रीवियस और करंट वन को निकालूंगा। मैं वही मेथड यूज करने वाला हूं जो मैंने प्रीवियस उसमें यूज किया था, कोई रॉकेट साइंस नहीं कर रहा हूं। मैं क्या कह रहा हूं, मैं कुछ नहीं कह रहा अलग से, मैं ये कह रहा हूं अगर मुझे स्पेस ऑप्टिमाइज करना है तो मुझे, मैं ये इन दो एक्स्ट्रा एरे को ना बनाऊं, ये दो जो एक्स्ट्रा एरे है ना इनको ना बनाऊं। इनको ये क्या है, ये वाला एरे क्या है, ये एरे यही तो है कि भैया जीरो से लेके एन माइनस टू वाला इंडेक्स तक, zero one two three four five six, ठीक है, यहां तक ही तो देख रहा हूं मैं इसे। हाँ जी, पहला एरे। और सेकंड एरे कहां से कहां तक है, फर्स्ट इंडेक्स से लेके सिक्स इंडेक्स तक, ठीक, तो वन से लेके एन माइनस वन इंडेक्स तक। तो इसके हिसाब से मैं क्या निकालूंगा, अपने करंट वन को निकालूंगा, का नाम दे दूंगा जो इसका फाइनल आंसर आएगा करंट वन, इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो होगा करंट टू के अंदर, क्लियर। और जो इन दोनों में से मैक्सिमम होगा वो मेरा आंसर आ जाएगा, जो करंट वन और करंट टू में से मैक्सिमम आंसर आएगा, क्योंकि करंट के अंदर तो मैं अपने रिजल्ट को स्टोर करा रहा हूं। हाँ जी, तो सेम मेथड में यही यूज कर सकता हूं, जैसे मैंने यहाँ पे यूज किया था करंट को निकालने के लिए, सेम मैं वहां पे भी इसको यूज कर सकता हूं। बस मुझे अपने बेस कंडीशन को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। किसको मुझे देखना पड़ेगा कि भैया मेरा प्रीवियस क्या होगा। देखो इस केस में तो सिंपल है कि भैया प्रीवियस टू यहां से शुरू होगा, प्रीवियस यहां से शुरू होगा और करंट यहां से शुरू होगा, ठीक है। प्रीवियस टू वाला को जब भी मैं कैलकुलेट करूंगा, प्रीवियस को मैं कैलकुलेट करूंगा, करंट को यहां से कैलकुलेट करूंगा। लेकिन इस वाले केस में ये कहां से स्टार्ट होंगे, इस वाले इंडेक्स से स्टार्ट होगा, ये प्रीवियस टू, प्रीवियस और करंट, इस तरीके से करंट की मैं करंट टू की वैल्यू निकालूंगा, ये करंट वन की वैल्यू। बस मुझे अपने प्रीवियस टू और प्रीवियस वन की वैल्यू को किस तरीके से कैलकुलेट करना है वो समझ आना चाहिए कि ये फर्स्ट इंडेक्स से निकालना शुरू करेगा, ठीक है, ये सेकंड इंडेक्स से, ये वाला जीरो इंडेक्स और फर्स्ट इंडेक्स से, ये फर्स्ट इंडेक्स सेकंड इंडेक्स से, ये कहां तक जाएगा एन माइनस वन तक जाएगा, ये कहां तक जाएगा एन माइनस टू, ये स्टार्ट कहां से होगा जीरो से, ये स्टार्ट कहां से होगा वन से, वन से लेके एन माइनस वन तक, जीरो से लेके एन माइनस टू तक। बस इस छोटी सी चीज का मुझे ध्यान देना है और मैं अपनी House Robber 2 प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगा। चलो बढ़ते इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे।
अब हम आ गए अपनी सेकंड प्रॉब्लम में। मुझे पता है कुछ बच्चे अभी भी कंफ्यूज होंगे कि भैया आपने कहा क्या वीडियोस में, ठीक है, हाँ जी। तो एक काम करते हैं, इसको हम बेसिक से बिल्कुल जीरो से इसका सॉल्यूशन निकालेंगे, ठीक, हाँ जी। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे दो वेक्टर बना लेता हूँ, ठीक है, दो एरे बना लेता हूँ। पहले सबसे पहले एक इंटीजर एन ले लेता हूँ, इंटीजर एन इक्वल टू क्या ले लूँ, एन की वैल्यू क्या लूँ, जो मेरा नम्स डॉट साइज होगा। मैंने कहा था ना मुझे दो एरे की जरूरत पड़ेगी, है ना, तो उसको मैं ले लेता हूँ। वेक्टर इंटीजर एरे वन, है ना, इसका साइज कितना होगा, एन माइनस वन के बराबर होगा। हाँ जी, मैंने कहा था ना कि जैसे ये है तो पहले वाले के अंदर वन टू थ्री आ जाएगा, दूसरे एरे के अंदर टू थ्री वन आ जाएगा। तो अभी मैं एरे ले रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए कि ऑप्टिमाइज मैं कैसे कर पा रहा हूँ। और फिर array two n minus one size का ही, क्लियर, हाँ जी, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब इनके अंदर वैल्यूज को पुश करते रहो। तो पहले के अंदर कौन सी वैल्यू जाएगी, पहले एरे के अंदर for integer i equal to zero से i less than n minus one i plus plus, clear, हाँ जी, क्योंकि मुझे पता है मुझे इस जीरो इंडेक्स से लेके यहां तक की वैल्यू पहले एरे के अंदर डालनी है। तो एरे ऑफ वन I equal to nums I, clear है? हाँ जी, तो पहले वाले एरे के अंदर हमने वैल्यू कर दी। सेकंड वाले एरे के अंदर कौन सी वैल्यू जाएगी? तो फॉर इंटीजर मुझे पता है कि टू थ्री वन को मुझे सेकंड एरे के अंदर डालना है, क्लियर? हाँ जी, तो for integer I equal to कहाँ वन से लेके I less than N I plus plus, तो यहाँ पे मुझे वैल्यू डालनी पड़ेगी एरे टू के अंदर। तो एरे टू के अंदर क्या आ जाएगी? आई माइनस वन इंडेक्स के अंदर आएगा क्या? मेरा नम्स आई, क्लियर? हाँ जी, क्योंकि मुझे पता है जो ये टू है तो ये एरे टू के जीरो इंडेक्स पे जाएगा, ये थ्री है एरे एरे टू के फर्स्ट इंडेक्स पे जाएगा, इसलिए ऐसा लिखा है। I hope आपको क्लियर होगा। मैंने कहा था दो एरे मुझे चाहिए थे। हाँ जी, अब इसके बाद मेरा काम क्या है, मैंने कहा था ना कि भैया एरे वन ले लिया है, एरे टू ले लिया है, उनके अंदर मैंने वैल्यू रख दिया है। अब मुझे इसको मैं सेम वही लॉजिक लगाना है जो मैंने House Robber 1 पे लगाया था। तो मैं एक काम करता हूँ, ये यहाँ पे जो ये कोड लिखा है ना, इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, तो ये यहाँ से कॉपी पूरा, ठीक, हाँ जी, और इसको यहाँ पेस्ट, एक फंक्शन बना लेता हूँ जिसका नाम ही रॉबरी रख देता हूँ, और वेक्टर इंटीजर ये नम्स एक्सपेक्ट कर रहा होगा इस तरीके से, क्लियर? हाँ जी, तो मैंने कहा था ना कि भाई ये क्या करेगा, मुझे यहाँ पे अब एरे को पास करना है सिंपली कि भैया अगर मेरा एरे ये है जिसमें सिर्फ वन टू थ्री है तो मैक्सिमम कितनी अमाउंट की रॉबरी कर सकता हूँ। दूसरा एरे टू थ्री वन है, मैक्सिमम कितने अमाउंट की मैं रॉबरी कर सकता हूँ। तो एक इंटीजर करंट वन ले लेते हैं जिसमें मेरा फाइनल रिजल्ट स्टोर होगा, है ना। तो रॉबरी और उसमें एरे वन को पास कर दूंगा, क्लियर? हाँ जी, एक इंटीजर करंट टू ले लूंगा, हाँ जी, रॉबरी और उसमें एरे टू को पास कर दूंगा, क्लियर है ये चीज? हाँ जी, मैंने वही तो कर रहा हूँ, ये जो इसके अंदर मैंने लिखना था तो इसके अंदर इसको कॉपी कर लेते कोड को ताकि मुझे कोई दिक्कत ना हो। ये वही कोड है, ठीक है, ये ऑप्टिमाइज वे में मोस्ट ऑप्टिमाइज कोड मैंने यूज किया, क्लियर? हाँ जी, तो मैंने ये इसको पास कर दिया। अब मुझे लास्ट में क्या रिटर्न करना है, जो करंट वन और करंट टू में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, return maximum of current one comma current two. तो इसको रन कर लेते हैं और इसको सबमिट कर लेते हैं। फिर से हमारे पास एरर, क्या एरर आया है कि ये जब साइज क्या है, जीरो, एक ही साइज का है, उस, उस केस को हमने हैंडल नहीं किया। चलो उसको हैंडल कर लेते हैं। If n equal to equal to one return nums zero, और टू वाले को भी हैंडल कर लेते हैं जब दो साइज का होगा सिर्फ, n equal to equal to two return nums one, maximum of nums zero और नम्स वन। ये लीजिए, इस तरीके से मैंने इसको हैंडल कर लिया। तो इसको अब सबमिट कर लेते हैं।
तो हमारा कोड आराम से सबमिट हो गया। अब आप देख पा रहे हो कि ये हंड्रेड परसेंट फास्ट चला है। क्लियर? हाँ जी। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा, देखो मैंने वही लॉजिक यूज किया, वही जो वेक्टर इंटीजर नम्स जो मैं पिछले वाले में यूज कर रहा था, ये वाला, इसका काम क्या था कि मैं इसको एक कोई नंबर एरे दे रहा था, हाँ जी, ये मुझे आउटपुट आके दे दे रहा था। तो यहाँ पे मैंने दो एरे बना दिए थे, यहाँ पे मैंने दो एरे बना दिए, दो हाउस। पहला हाउस ये है एरे वन, दूसरा हाउस क्या है एरे टू। क्लियर? हाँ जी। अगर मैं हाउस ये है तो इसमें मैक्सिमम चोरी कितनी हो सकती है, एरे टू ये है तो इसमें मैक्सिमम चोरी कितनी हो सकती है, और उसके बाद मैंने रिटर्न कर दिया। अब देखो मैं क्या कह रहा था आपको, जो मैंने वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया कि देखो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ एन है, लेकिन स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी जो एक्स्ट्रा ये जो दो एरे ले रहा हूँ ना, इससे इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जा रही है और आपको इसको भी ऑप्टिमाइज करने के लिए कह सकता है। क्लियर? हाँ जी। तो क्या मैं बिना इन दो एरे को यूज करे भी अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या बिना इन एरे को यूज करे भी, ये जो दो एरे मैं बना रहा हूँ, क्या मैं अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ? सिंपल सा सवाल है मेरे पास। मैंने कहा बिल्कुल कर सकते हैं, इतना कोई इसको लेने की उतनी जरूरत थी ही नहीं मुझे। तो वो कैसे करूंगा? देखो मुझे क्या करना है, ये जो कोड मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ये वाला, इसको कॉपी करते हैं क्योंकि इसी का हम इस्तेमाल करने वाले हैं। ओके, यहीं से कॉपी कर लेते हैं भाई, ओके यहाँ से, ठीक, हाँ जी। तो इसको मैंने कॉपी कर लिया, क्लियर? हाँ जी। और इसको मैं उठा के यहाँ लिया और ये जो ऊपर मैंने लिखा हुआ है इसको हटा देते हैं। देखो मैंने कहा बिना उसके भी मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ, बिना एक्स्ट्रा एरे लिए, ठीक, हाँ जी। अब मुझे ध्यान देना, जो मैंने यहाँ पे एरे वन एरे टू ले रखे थे, ठीक है, एरे वन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेके एन माइनस वन तक। एरे टू के अंदर कौन कौन सी वैल्यू आ रही थी, वन से लेके एन तक, क्लियर। बस इसको मुझे ध्यान देना है। अब ये जो कोड है इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ जो मैंने लिखा था। अब ये क्या है, पहले हम पहले हम एरे वन वाले की वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है, जिसकी वैल्यू मैं करंट वन के अंदर डालने वाला हूँ, क्लियर, हाँ जी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब जब मैं इसको सॉल्व करने जाऊंगा तो मैं क्या लॉजिक यूज कर रहा था, मैं यही वाला लॉजिक तो यूज कर रहा था, ये फॉर लूप आपका ये चल रहा है, है ना, हाँ जी, इसी के बेसिस पे सारी वैल्यूज निकल रही थी, हाँ जी, तो आई इक्वल टू टू से I less than I plus plus, clear. बस मुझे पता है कि I less than N minus one तक होगा, क्यों, क्योंकि जो एरे का साइज है वो कहां तक है, जीरो से लेके एन माइनस वन तक है, क्लियर, इसलिए आई इक्वल टू टू से I less than N minus one तक। तो मेरा ये पहले वाले की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है, क्लियर, और मैंने अपने करंट वन की वैल्यू निकाल दिया, तो करंट वन ऐसे लिख देता हूं इसे और करंट वन ऐसे करके मैं इसको लिख देता हूं, क्लियर। अब मुझे अपने करंट टू वाले की वैल्यू निकालनी है। अब आप खुद देखो जो मेरा एरे टू है वो कहां से स्टार्ट हो रहा है, मैं ओरिजिनल एरे को यूज कर रहा हूं, जो ओरिजिनल नम्स है ना उसी को यूज कर रहा हूं, क्लियर। उसकी जो वैल्यूज है ये फर्स्ट इंडेक्स से लेके एनथ इंडेक्स तक है, फर्स्ट इंडेक्स से लेके एनथ इंडेक्स तक है, वहीं तक ही है, हाँ जी। मुझे उसके लिए भी इनिशियलाइज करना पड़ेगा जैसे मैंने यहाँ पे किया था इस कोड को, तो इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको पेस्ट कर लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हर कोई एक एक प्लेस आगे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक जी, क्योंकि ये यहां से शुरू हो रहा है, यहां से टू थ्री वन से। पहला मेरा एरे वन टू थ्री था, हाँ जी, अब मेरा टू थ्री वन है, क्लियर। तो उस हिसाब से मेरे प्रीवियस का करंट भी चेंज होंगे, है ना। तो अब मेरा जो प्रीवियस टू है वो टू को दिखाएगा, प्रीवियस वाला इसको दिखाएगा, तो उस हिसाब से मेरे अपने लॉजिक को चेंज करना पड़ेगा, क्लियर। तो एक एक शिफ्ट, एक एक मैंने सबको आगे शिफ्ट किया है बस, बाकी कुछ नहीं किया, ठीक, हाँ जी। वो तो ये देखो I equal nums टू नम्स वन, एक एक प्लेस ही तो शिफ्ट किया बस, है ना। और इसको इंटीजर करंट टू, प्रीवियस वगैरह तो मैं ऑलरेडी बना चुका था तो इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, इसको मैं ऐसे करके लिख सकता हूँ। चलिए अब यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे मैं वैल्यू कहाँ से भर रहा था, देखो अब आप यहाँ पे अगर ध्यान दोगे मैं वैल्यू वैल्यू कहाँ से शुरू कर रहा था, करंट टू, पहले इसको करंट टू लिख देते हैं। ओके, करंट टू के अंदर मैं वैल्यू डाल रहा हूँ, इसको हटा देते हैं और इसको भी हटा देते हैं और लास्ट में मैं रिटर्न यही कर रहा हूँ। मैंने अपने फंक्शन को क्लीन कर दिया। अब करंट टू के अंदर क्या जा रहा है मेरा, maximum nums I plus previous two. अब आप खुद देखो मुझे लूप कहाँ से कहाँ तक चलाना है, ठीक है। फर्स्ट इंडेक्स, सेकंड इंडेक्स, ये प्रीवियस टू है, ये प्रीवियस है। अब यहां से मुझे देखना शुरू करना है, है ना। तो मेरा करंट कहां से स्टार्ट होगा, थर्ड वाले इंडेक्स से, कहां तक जाएगा, एनथ इंडेक्स तक। क्लियर। मैंने कहा था मैं क्या कर रहा था, एक एक प्लेस सबको शिफ्ट कर रहा था ना, एक एक प्लेस। पहले मेरा एरे यहां से शुरू हो रहा था zero one two N minus one तक जा रहा था, ठीक है, है ना, एन माइनस वन से यहां तक, ठीक, हाँ जी। अब मैं अपने उसको सबको एक एक प्लेस शिफ्ट कर रहा हूँ। अब मैं सबको एक एक प्लेस शिफ्ट कर रहा हूं तो इसमें भी एक एक इंक्रीज करना पड़ेगा ना, हाँ जी। तो ये एन क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, आई प्लस प्लस। इस तरीके से मैंने इसको करा और इस तरीके से मेरे करंट टू की वैल्यू निकल जाएगी आराम से। तो इसको रन करते हैं, क्या आंसर सही है या इसमें अभी कुछ गड़बड़ है। देखो अभी एरर आएगी, ती, तीसरा टेस्ट केस में दिक्कत आई है, वो क्या आई है मैं आपको आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, जब मेरा साइज सिर्फ तीन साइज का है, इस तीन साइज वाले में दिक्कत आएगी। जब मेरा एरे का साइज कितना है, सिर्फ तीन है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, पहले वाले के अंदर टू थ्री गया होगा, हाँ जी, और दूसरे वाला एरे क्या होगा मेरा थ्री कॉमा टू होगा, क्लियर। और इससे क्या हुआ कि जो मेरा करंट वन है करंट टू है ना, इनके अंदर वैल्यू अपडेट नहीं हुई। तो अगर मैं आपको बोलूं कि मेरा जो एरे है ये वाला, ठीक है, जो मैंने पहले एरे लिया था उसके अंदर सिर्फ टू थ्री होगा, हाँ जी, तो प्रीवियस के अंदर वैल्यू चली गई होगी और प्रीवियस टू के अंदर भी वैल्यू चली गई होगी, लेकिन इस करंट वन के अंदर कोई भी वैल्यू नहीं गई है, क्लियर, हाँ जी। तो उसी को मैंने ये करने के लिए करंट वन को मैंने कर दिया प्रीवियस, ठीक, और यहां पे मैंने करंट टू को कर दिया प्रीवियस। बस ये स्लाइड सा चेंज और आपका पूरा आंसर आराम से चलेगा। इसको आप रन करते हैं, इसको सबमिट करते हैं और हमारा कोड इजीली सबमिट हो गया, ठीक, हाँ जी। मैं जानता हूं अभी भी कंफ्यूजन होगा। देखो कंफ्यूजन किस चीज से हो रहा है उसकी मैं पहले बात कर लेता हूं। देखो मेरे पास टू थ्री टू एरे दे रखा है, ठीक है। पहला वाला के लिए मुझे House Robbery देखना है टू कॉमा थ्री तक, टू कॉमा थ्री तक ही देखना है मुझे, क्लियर, हाँ जी। तो उसको मैं कैसे ढूंढ पाऊंगा, कैसे कर पाऊंगा जब मेरे पास तीन ही साइज का है, ठीक। तो ये जो लूप चल रहा है ना पहले वाले के लिए, ठीक है, इसने करंट के ऊपर कोई भी अपडेट नहीं मारा। करंट वन जो मैं ले रहा हूं ना उसके ऊपर अपडेट ही नहीं हुआ, ठीक है। जीरो इंडेक्स और फर्स्ट इंडेक्स के लिए तो अपडेट हो गया है, लेकिन जो मेरे ये टू सेकंड इंडेक्स पे जब करंट वन जाएगा वो गया ही नहीं, वो गया ही नहीं, ठीक, हाँ जी। तो उस केस में आंसर क्या होगा आपका, टू कॉमा थ्री का आंसर क्या होगा, जो प्रीवियस की वैल्यू होगी, जो मैक्सिमम होगा तो इस टू और थ्री में से वही करंट वन के अंदर जाएगा कि नम जीरो और नम वन से जो मैक्सिमम है वही करंट वन के अंदर डाल दो, ठीक, या तो मैं वो लिख दूं या प्रीवियस की वैल्यू डाल दूं। सेम मेरा करंट टू के साथ हुआ। करंट टू कहां, ये करंट टू के लिए मैंने सेकंड एरे मैंने ये लिया था थ्री कॉमा टू वाला, क्लियर। इसमें दो ही एलिमेंट थे, दो एलिमेंट थे, ठीक, हाँ जी। तो प्रीवियस के अंदर तो चला गया क्या, maximum nums one nums two, हाँ जी, इन दोनों का जो मैक्सिमम होगा, हाँ जी। अब प्रीवियस टू के अंदर चल गया ये,
ये थ्री वाला, क्लियर? हाँ जी। अब इसके लिए करंट टू निकला ही नहीं, क्योंकि इसको मैं कहां से शुरू कर रहा हूं, I equal to three से I less than N I plus plus तक, क्लियर? हाँ जी। इसके अंदर कुछ भी अपडेट नहीं हुआ है। अब अपडेट ही नहीं हुआ जब करंट टू के अंदर, तो उसके अंदर क्या जाएगा, जब मेरे पास दो ही साइज का है तो करंट के अंदर क्या वैल्यू जा रही है कि मैक्सिमम चोरी मैं कितनी कर सकता हूं, है ना। तो उसका मतलब क्या है, जब आपके पास दो ही घर है तो उसका जो मैक्सिमम चोरी करोगे क्या करोगे, इन दोनों का जो मैक्सिमम होगा, है ना, तो वो प्रीवियस के अंदर ऑलरेडी स्टोर था। इसीलिए सिर्फ इस एज केस को बचाने के लिए, जब आपके जो ये है ना, इसका साइज कितना होगा, तीन होगा, सिर्फ उस केस से बचने के लिए कि जब मेरे नम्स का साइज तीन होगा उस केस को कैसे हैंडल करूं, वो हमने इस तरीके से हैंडल किया। तो आप देखोगे जो मैंने इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी दिया, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकाली है, वो हमने इजीली उसको हैंडल कर दिया है। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। क्या ये नम्स वन नम्स टू क्लियर है, क्योंकि प्रीवियस, क्योंकि एक एक प्लेस आगे शिफ्ट हुए हैं, क्या ये क्लियर है ये वाला? हाँ जी, क्योंकि मुझे पता टू से लेके एन माइनस वन तक चलेगा लूप। हाँ जी, और यहाँ पे ये अपडेट क्या होगा प्रीवियस के अंदर, प्रीवियस के अंदर क्या अपडेट होने वाला है, प्रीवियस के अंदर num zero nums one, previous two के अंदर जो हमारा प्रीवियसली क्वेश्चन था, क्योंकि मेरा एरे यहाँ से यहाँ तक ही होने वाला है। वन टू थ्री की बात, वन की बात करूँ तो पहला एरे मेरा सिर्फ यहीं तक ही होगा, इसलिए उस हिसाब से अपडेट हो रही है। क्लियर? जब सेकंड वाला को हमने देखा तो तब मेरा एरे ये है two three one, two three one, ये है मेरा एरे, ठीक। तो उसी हिसाब से मेरे प्रीवियस प्रीवियस टू चेंजेस होंगे, तो वो क्या होगा, एक एक प्लेस आगे शिफ्ट हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने सबको एक एक प्लेस आगे शिफ्ट किया। यहाँ के मुकाबले ये जीरो वन था तो ये वन टू हो गया, ये वन जीरो था ये वन हो गया, क्लियर। ये टू था तो ये थ्री हो गया, ये एन माइनस वन था ये एन हो गया, बस। बाकी आपका लॉजिक बिल्कुल सेम होने वाला है। प्रीवियस टू प्रीवियस को मैंने वैसे यूज किया। अब आप देखोगे ये जो कोड मैंने आपको दिया है, अगर आप इसको इंटरव्यू में देके आओगे वो आपको शाबाशी देगा और शायद हो सके तो आपको एक करोड़ रुपए के अंदर से भी दे देगा मेरी ओर से, ठीक। हाँ देखो ये सॉल्यूशन आपको मिलेगा नहीं ऑनलाइन, जो मैंने इससे पहले दिखाया था वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, इसको शायद ढूंढना आपको थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसको ऑर्डर ऑफ वन स्पेस में कंप्लीट कर दिया। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस।
I hope आज की वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा, काफी सारी आपकी लर्निंग रही होंगी कि किस तरीके से मैंने अपने स्पेस को ऑप्टिमाइज किया है और किस तरीके से हमने House Robber 2 प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। तो अगर इस वीडियो में आपको अच्छे से मजा आया है तो कमेंट कर देना मजा प्लस प्लस, और अगर यहां तक सब कुछ चमक गया है तो लिख देना चमक चुका है। और लास्ट में आप सबको भी मैं हैप्पी टीचर्स डे विश करता हूं। और अगर आप लास्ट तक पहुंच गए हो मजा प्लस प्लस, मिलता हूं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।